तो चलिए बच्चों, आज धुएं में उड़ाने का समय आ गया है हमारा इलेक्ट्रिक फील्ड को। बेटा इलेक्ट्रोस्टैटिक्स के अंदर बेटा आप पहला लेक्चर ऑलरेडी कर चुके हैं, अगर किसी ने अभी तक नहीं देखा तो उसे जरूर देख लीजिएगा, जिसके अंदर मैंने आपको कूलम्स लॉ और साथ ही साथ बेटा मेथड्स ऑफ चार्जिंग के बारे में डिटेल में सारी बातें बताई हैं। आज जो मकसद है वो ये मकसद है यार कि एक चार्ज एक दूसरे चार्ज पे फोर्स तो लगाता है कि Q1 Q2 by R square, लेकिन उस फोर्स का कारण क्या है, वो फोर्स क्यों लग पड़ी। अगर आप बच्चों किसी चीज पे फोर्स लगाते हैं तो आपका उसके साथ फिजिकल कांटेक्ट होना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। जैसे अगर आप चाहते हैं कि आपके रूम के अंदर अगर कोई टेबल चेयर पड़ी है, आप उसकी लोकेशन चेंज करना चाहते हैं तो क्या करेंगे आप? आप सबसे पहले जाएंगे, उसे पकड़ेंगे और उसके ऊपर फोर्स लगा के उसको साइड पे करेंगे। अगर तुम लोग पढ़ाई नहीं करोगे तो vinay sir क्या करेंगे, प्यारे भरे टमाटरों के कान को मरोड़ेंगे, थोड़ी सी पिटाई करेंगे और बोलेंगे पढ़ाई कर ले। लेकिन एक बात बड़ी इंपॉर्टेंट है बेटा, इन सभी केसेस में जो भी फोर्स एक ऑब्जेक्ट दूसरे ऑब्जेक्ट पे लगा रहा है उनका आपस में फिजिकल कॉन्टेक्ट एग्जिस्ट कर रहा था। चार्जेस की दुनिया में बिना फिजिकल कॉन्टैक्ट के एक ऑब्जेक्ट दूसरे ऑब्जेक्ट पे फोर्स लगाता है। इसी का आज बेटा जो रहस्य है मैं आपके सामने रखूंगा। आज इलेक्ट्रिक फील्ड के बारे में सब कुछ आपको सेशन के अंदर बताया जाएगा। तो फटाफट चैट बॉक्स में अपनी अटेंडेंस लगा दो, मुझे बता दो that am I clearly audible visible, क्या आप लोग यहाँ पे देख पा रहे हैं, सुन पा रहे हैं, बल्ले बल्ले कर दो, लाइक this session. और आप जानते हैं यार, जब भी हम किसी चीज को शुरू करते हैं हमारा सबसे पहला इंटेंट यही होता है पॉजिटिविटी के साथ उसे सुनना है और उसमें आगे बढ़ना है। यस सर, सो यस, तो मैं लाइव हो चुका हूं, बच्चे भी सारे यहाँ पे आ चुके हैं। तो आइए फटाफट शुरू करते हैं आज के सेशन को। तो जैसे स्माइल vinay sir ने बनाई है, इसी स्माइल के साथ बेटा सेशन को शुरू करेंगे। और हाँ, बहुत सारे बच्चे शायद पहली बार इस चैनल में मुझे देख रहे हो, तो बेटा ये बहुत ही खूबसूरत चैनल है तुम सब जैसे प्यारे बच्चों के लिए, जहां पे हम आप लोगों को हर तरह से academic, non academic guidance plus regular updates यहाँ पे रोज के बेसिस पे प्रोवाइड करते रहते हैं। तो चैनल का पार्ट बन जाए, सब्सक्राइब this channel, and जिन्होंने सब्सक्राइब कर लिया thank you for that. तो अब शुरू करते हैं यार सीधा मुद्दे की बात पे। इलेक्ट्रिक फील्ड आज हमारा बेटा उद्देश्य है, इलेक्ट्रोस्टैटिक्स का आज लेक्चर 2 हम बात करने वाले हैं। और इलेक्ट्रिक फील्ड एक बहुत ही स्कोरिंग और इंपॉर्टेंट टॉपिक है मेंस और एडवांस के हिसाब से भी। तो पूरा आज इसका बेटा चीर फाड़ किया जाएगा, पूरा ऑपरेशन कर देंगे, डायग्नोसिस करके आपके सामने रखेंगे और ये चैप्टर आपके लिए, ये टॉपिक आपके लिए बिल्कुल लड्डू बना दिया जाएगा। तो चलिए मेरे लड्डुओं, सब बच्चे आ चुके हैं, बिल्कुल चलो शुरू करते हैं आज के इस सेशन को। तो आइए सबसे पहले तो बेटा इलेक्ट्रिक फील्ड की डेफिनेशन आपके सामने रखते हैं। इलेक्ट्रिक फील्ड होती क्या है? तो यार देखो यार, electric field is nothing, it is the reason behind the Coulombic force. तो दो चार्जेस के बीच में जो फोर्स लगती है, है ना, दो चार्जेस के बीच में जो इंटरेक्टिव फोर्स लगती है, अब ये इंटरेक्टिव अट्रैक्टिव भी हो सकती है, ये इंटरेक्टिव रिपल्सिव भी हो सकती है। तो जब भी दो चार्जेस के बीच में जो फोर्स लगती है उस फोर्स का जो कारण है वो हमारा इलेक्ट्रिक फील्ड है। और साथ ही साथ बेटा इसको, अब ये तो हो गया इसका प्रॉपर एक डेफिनेशन। अब यहां पे बेटा साथ ही साथ इसका एक बेसिक अगर मैं आपको बताऊं इसका अर्थ क्या है, it is a region around a charge. ध्यान से सुनना, it is a region around a charge, एक चार्ज के आसपास का इलाका In which its force can be experienced by another charge. ये जड़ी बड़ी इंटरेस्टिंग सी बात है। कहते हैं एक चार्ज के आसपास का इलाका जिससे किसी एक दूसरे चार्ज पे फोर्स लग सकती है। एक सेकंड के लिए बेटा ये सब भूल जाओ, इलेक्ट्रिक फील्ड नाम की कोई चीज है। हम एक आपके सामने एग्जांपल लेते हैं। Let's say ये प्यारे से हैंडसम से आपके सामने vinay sir है ना, मैं प्यारे से आपके सामने ये हैंडसम, बेटा फटाफट जरा चैट बॉक्स में बता दो क्या मैं सच बोल रहा हूं, क्या vinay sir प्यारे से हैंडसम से आपको लगते हैं कि मुझे ही लग रहे हैं? तो ये बड़े डैशिंग से प्यारे से एकदम से ना, गॉगल्स कह लो, वैसे है तो स्पेक्स से है ना, आपको यहाँ पे vinay sir फिजिक्स पढ़ा रहे हैं, vinay sir फिजिक्स पढ़ा रहे हैं। अब इसे ऐसे सोच के देखिए, आप सब लोगों ने मेरा यूट्यूब का सेशन ओपन किया हुआ है और तुम सब मेरे लेक्चर के अंदर बैठे हो, और इस यूट्यूब की वीडियो के अंदर मैंने एक हवा में स्पेस में कुछ तो क्रिएट कर दिया। ये मेरा इलाका है, मैंने एक यहां पे एक फील्ड क्रिएट कर दी। Let's say this field is called as physics field, इसका नाम भी हम रख देते हैं फिजिक्स फील्ड। vinay sir के लेक्चर के अंदर vinay sir कुछ तो क्रिएट करते हैं, कुछ तो रेडिएट करता हूं मैं, एक फिजिक्स फील्ड को मैं रेडिएट करता हूं, और तुम सब प्यारे प्यारे टमाटर मेरे इस रीजन के अंदर आके बैठे हो। तो एक टमाटर यहां पे कहीं बैठा है क्यूट सा, एक टमाटर यहां पे कहीं बैठा है, एक टमाटर यहां कहीं बैठा है। तो तुम सभी टमाटरों पे मेरी एक फोर्स लग रही है, it is the force of physics. मेरी एक फोर्स लग रही है, तुम मेरे इलाके में आए, मेरे रीजन में आने से तुम सब पे एक प्यारी प्यारी फोर्स लग रही है, उस फोर्स का नाम फिजिक्स का फोर्स रख देते हैं, और तुम्हें फिजिक्स समझ में आ रही है। I assume that तुम्हें फिजिक्स समझ में आ रही है, फिजिक्स तुम्हारे लिए आसान हो रही है। फटाफट चैट बॉक्स में एग्री करो, हो रही है कि नहीं हो रही है बच्चों? बिल्कुल हो रही है। तो सेम बेटा इसी बात को जरा समझने का प्रयास करो। जो बच्चे मेरे इलाके के अंदर हैं, जिन्होंने मेरा वीडियो ओपन किया हुआ है, उन्हें फिजिक्स समझ में आ रही है। जो बच्चे मेरे इलाके के अंदर नहीं है, जिन्होंने वीडियो ओपन नहीं किया, उन्हें मेरे फोर्स समझ में, उनको फिजिक्स समझ में नहीं आ रही। और हम दोनों में कोई फिजिकल कॉन्टैक्ट भी नहीं है, सिर्फ कुछ तो एक रेडिएशन है जो मैं यहां से रेडिएट कर रहा हूं और तुम्हारे दिमाग पे फोर्स लग रही है। तुम अपने घर पे हो, मैं अपने घर पे हूं। तो ऐसे ही मेरे बच्चों, और जो मेरे इलाके में नहीं है, जो मेरे इलाके में नहीं है उसके ऊपर मैं फोर्स नहीं लगा पा रहा। तो ऐसे ही मेरे प्यारे प्यारे बच्चों, हर एक चार्ज एक हवा में, एक स्पेस में अपनी फील्ड क्रिएट करता है। अगर वो पॉजिटिव चार्ज है तो वो फील्ड बेटा रेडियली आउटवर्ड होती है, जैसे आप स्क्रीन पे देख सकते हो, है ना। एक चार्ज अपनी एक फोर्स, एक फील्ड, ऐसे सोचो ये इसका इलाका, it is a region, और इस इलाके में तुमने अगर कोई और चार्ज रख दिया, let's say I placed another charge Q naught, और यार ये एक फील्ड लग रही है इस रीजन के अंदर, तो इस Q naught पे एक फोर्स लग जाएगी इन this particular direction. तो मेरी बात को जरा ध्यान से सुनना।
एक पॉजिटिव चार्ज से जो फील्ड निकलती है वो रेडियली आउटवर्ड निकलती है। इस फील्ड की वजह से इस पॉइंट चार्ज पे फोर्स लगती है। अगर मैं तुम्हें एग्जैक्ट इसकी डेफिनेशन बताऊं तो बेटा mathematically electric field is defined as force experienced per unit test charge. ये जो चार्ज हमने यहां पे रखा है Q naught, ये जो चार्ज आप रख रहे हो, इस चार्ज को हम कहते हैं vinay sir क्या, टेस्ट चार्ज। ये कौन है vinay sir? ये एक टेस्ट चार्ज है जिससे तुम टेस्टिंग कर रहे हो। इस टेस्ट चार्ज को तुम बेटा उठा के यहां रख दो। Let's say मैंने यहां रख दिया तो फील्ड ऐसे जा रही है, तो फील्ड की ही डायरेक्शन में यहां पे हमारी फोर्स लग गई। तो आप इसे ऐसे सोच के देखिए कि एक चार्ज एक दूसरे चार्ज पे जो फोर्स लगाता है उसका कारण फील्ड है, और फील्ड को निकाला कैसे जाता है? Force experienced per unit test charge. जितनी ये फोर्स लग रही है इसको बाय Q naught कर दो, तुम्हें बेसिकली फोर्स की फील्ड की वैल्यू मिल जाएगी। साथ ही साथ बच्चों एक आपको और इंटरेस्टिंग, इसको ऑफिशियली भी आगे भी उठाऊंगा, एक आपको एक और इंटरेस्टिंग बात बताता हूं। हम डिफाइन ऐसे करते हैं इलेक्ट्रिक फील्ड को फोर्स बाय टेस्ट चार्ज, लेकिन ये बात अपने दिमाग में हर वक्त रखिएगा, फील्ड जो है वो फोर्स से नहीं आ रही, फील्ड फोर्स से नहीं आ रही। ये तो चलो हमने डिफाइन कर दिया ऐसे। आइडियली तो बेटा फील्ड एग्जिस्ट करती है जिसकी वजह से फोर्स लगती है। तो सही मायने में जो सही फॉर्मूला है वो ये वाला फॉर्मूला है, force experienced by any charge is Q naught into बच्चों इलेक्ट्रिक फील्ड। ये एक्चुअली में हमारा सही फॉर्मूला है, ठीक है ना। तो फील्ड है जिसकी वजह से हमारी फोर्स लग रही है। और अगर बेटा चार्ज पॉजिटिव हुआ, सोच के देखो, अगर चार्ज पॉजिटिव हुआ तो फील्ड की डायरेक्शन में फोर्स लग जाएगी। मतलब अगर मैं यहां पे एक पॉजिटिव चार्ज रख दूं तो फील्ड हमारी राइट जा रही है, तो इसी की डायरेक्शन में बेटा हमारी फोर्स लग जाएगी। और अगर बेटा मान लो मैंने यहाँ पे एक नेगेटिव चार्ज रख दिया, मैंने यहाँ पे एक नेगेटिव चार्ज रख दिया, देखो फील्ड ऊपर जा रही है, पॉजिटिव चार्ज फील्ड आउटवर्ड फेंकता है, तो अगर नेगेटिव चार्ज रख दूंगा, अगर क्यू को नेगेटिव कर दिया तो जो फोर्स होगी वो फील्ड के ऑपोजिट लग जाएगी। और देखो बेटा यही इंटरेस्टिंग पॉइंट है, like charges repel each other, like charge भाग रहे हैं और अनलाइक चार्जेस जो है वो हमारे अट्रैक्ट कर रहे हैं, ठीक है जी। तो हर एक चार्ज का अपना इलाका होता है, पॉजिटिव चार्ज का रेडियली आउटवर्ड है, और यही बेटा अगर मैं नेगेटिव चार्ज बताऊं तो नेगेटिव चार्ज का जो इलाका होता है वो हमारा रेडियली इनवर्ड होता है, that is an inward field, जो आप अपनी स्क्रीन पे बच्चों यहाँ पे देख पा रहे हैं। Yes sir, yes sir. तो फील्ड जो होती है वो नेगेटिव। अब मान लो यहाँ पे मैंने एक नेगेटिव चार्ज रख दिया, ऐसे सोचो, अगर एक नेगेटिव रख दिया एक पॉजिटिव रख दिया, अब आप देखो बेटा फील्ड इनवर्ड आ रही है। अब अगर हमारा पॉजिटिव चार्ज हुआ तो फोर्स लगेगी फील्ड की डायरेक्शन में। पॉजिटिव चार्ज हुआ, जैसे यहां पे आप देख पा रहे हो, अगर पॉजिटिव चार्ज रख दूंगा तो फील्ड के डायरेक्शन में फोर्स लग जाएगी, और अगर फील्ड इनवर्ड आ रही है, चार्ज नेगेटिव है, तो फोर्स फील्ड के ऑपोजिट लगेगी। तो देखो नेगेटिव नेगेटिव रिपेल कर रही है, पॉजिटिव नेगेटिव जो है वो अट्रैक्ट कर रहे हैं। तो बड़ी इंटरेस्टिंग सी बात बेटा आपके सामने रखी गई है, that a positive charge always radiate a field in the outward direction, negative charge की जो फील्ड होती है वो इनवर्ड डायरेक्शन की होती है। और यही मैं सारी बेटा कहानी आपको यहाँ पे बता रहा हूं। Mathematically electric field is defined as, यहाँ पे मैंने लिख भी दिया, अब इसे मैथमेटिकली कैसे डिफाइन करते हैं, electric field is defined as Force experienced per unit test charge, है ना। तो force experienced per unit test charge, तो ये बाय Q0 जो है, ये जो है मेरा basically it is my test charge, ये मेरा टेस्ट चार्ज है। और साथ ही साथ बच्चों याद रखना, टेस्ट चार्ज को हम यूजुअली बेटा बहुत छोटा लेते हैं, क्योंकि बहुत सीधी सी बात है यार, ये जो टेस्ट चार्ज है इसकी खुद की फील्ड भी होगी ना, तो मैं नहीं चाहता ये जो टेस्ट चार्ज है इसकी फील्ड इतनी स्ट्रांग हो कि इसकी ओरिजिनल फील्ड को वो डिस्टर्ब करे। तो we keep this thing practically very very small, जिसकी वजह से आप इस मेजर जो हमारा चार्ज है उसका एनालिसिस आप कंफर्टेबली कर पाओगे। और साथ ही साथ बच्चों फील्ड का एक और फॉर्मूला याद रखें, it is a vector quantity. एक बहुत जबरदस्त आपको बेटा एक एनिमेशन दिखाऊंगा, आपको सारा समझ में आ जाएगा। It is a vector quantity, और साथ ही साथ बेटा इसके जो यूनिट्स होंगे वो क्या होंगे हमारे, न्यूटन पर कूलम। ठीक है जी। तो आइए बेटा मैं लेके चलता हूं आपको एक बड़े ही मस्त सिमुलेटर पे, मस्त सिमुलेटर पे। आप इसे ऐसे देखिए, आपको बड़ा अभी आनंद आएगा। मैं आपको लेकर चलता हूं, थोड़ा बाहर चलते हैं बेटा, आइए। बड़ा ही इंटरेस्टिंग सिमुलेटर है बेटा। मैं ना इस सिमुलेटर का लिंक भी आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, ताकि आप लोग इसे आराम से बैठ के देख सकें और एंजॉय कर पाए। ठीक है जी। तो चलिए मेरे बच्चों स्क्रीन पे आप देख सकते हैं। ठीक है, तो यार देखो यार, ये हमारा एक पॉजिटिव चार्ज है +1 कूलम। देखो देख रहे हो मेरे बच्चों स्क्रीन पे, this is your +1 coulomb. अब मैंने क्या किया मेरे बच्चों, ठीक है जी, मैंने क्या किया मेरे बच्चों, यहां पे पहले चलो एक चार्ज लेते हैं अपन, पॉजिटिव चार्ज लेते हैं +1 कूलम। मैंने एक चार्ज ले लिया +1 कूलम। ठीक है जी। यहां पे बेटा मैंने यहां पे एक शो फील्ड का ऑप्शन है, तो मैंने यहां पे फील्ड को शो कर दिया। अब आप देखो ये जो पॉजिटिव चार्ज है, है ना, ये जो पॉजिटिव चार्ज है जो आप स्क्रीन पे बच्चों देख सकते हैं, I guess एक सेकंड बेटा इसको ऐसे देखते हैं, एक सेकंड दीजिए जरा, एक सेकंड। हाँ जी बच्चों, तो जरा ध्यान से देखिए जरा। हाँ बेटा देखो जरा, देखो ये हमारा एक पॉजिटिव चार्ज है, आजा भी, चलो ये 2 कूलम लेते हैं अपन, let's say this is 2 coulomb. तो बेटा मैं यहाँ पे फील्ड हटा देता हूं। देखो ये जो 2 कूलम चार्ज है, ध्यान से सुनना बच्चों, ये this is a charge positive 2 coulomb. अगर आप इसकी इलेक्ट्रिक फील्ड, इससे एक इलेक्ट्रिक फील्ड निकल रही है, पॉजिटिव चार्ज से आउटवर्ड निकलती है। अगर आप इलेक्ट्रिक फील्ड देखना चाहते हैं तो बेटा यहाँ पे टिक कर दो, शो फील्ड का एक ऑप्शन है, टिक कर दो। ठीक है, ये लिंक मैं सिमुलेटर का दे दूंगा, आप थोड़ा खेल लेना इसके ऊपर। तो आप देख रहे हो पॉजिटिव चार्ज की जो फील्ड है वो कैसे जा रही है, वो रेडियली आउटवर्ड जा रही है, रेडियली आउटवर्ड जा रही है। अब यही बेटा अगर चार्ज नेगेटिव कर दूं, है ना, चार्ज 2 कूलम की बजाय -2 कूलम कर दूं, तो देखो यही इलेक्ट्रिक फील्ड रेडियली इनवर्ड आ रही है। तो नेगेटिव चार्ज की जो फील्ड होती है वो इनवर्ड होती है, पॉजिटिव चार्ज की जो फील्ड होती है vinay sir वो हमारी आउटवर्ड होती है। ठीक है जी, तो वापस पॉजिटिव पे चलते हैं बच्चों। ठीक है, पहली चीज तो तुम्हें फील्ड दिख गई। अब मान लो मैंने यहां पे एक टेस्ट चार्ज रख दिया, मैंने यहां पे एक टेस्ट चार्ज रख दिया, ठीक है ना, वेरी टेस्ट चार्ज रख दिया मैंने, है ना, ये लो, है ना, ये मैंने टेस्ट चार्ज रख दिया। अब इस, ये देखो यहां पे बेटा एक टेस्ट चार्ज पड़ा है, इस टेस्ट चार्ज पे अगर तुम फोर्स देखना चाहते हो, है ना, इस टेस्ट चार्ज पे तुम अगर फोर्स देखना चाहते हो, एक सेकंड दीजिए जरा, देखो जरा बच्चों, ये I guess थोड़ा सा बच्चों ये थोड़ा हैंग हो रहा है हमारा, एक सेकंड दीजिए। हाँ हाँ जी बच्चों, तो अगर मैं यहां पे टेस्ट चार्ज रख दूं एक, सिलेक्ट हो जा भाई, एक सेकंड गाइस। चलिए तो guys let's say I have a 1 1 1 charge, चलो एक चार्ज ले लेते हैं अपन, और Q1 को ले लो बेटा 1 कूलम, ठीक है जी। तो ये हमारा बेटा पॉजिटिव टेस्ट चार्ज है, और if I play this thing guys, एक सेकंड दीजिए, ये थोड़ा सा अभी हैंग हो क्यों हो रहा है, अभी चल रहा था ये, इसे थोड़ा सा बेटा आप लोगों के लिए करके दिखाता हूं मैं, एक सेकंड दीजिए, let me refresh it, पूरा साफ हो जा बढ़िया से, हाँ हो गया। तो बच्चों जरा स्क्रीन पे देखना आप लोग, ठीक है जी। हाँ जी देखो ये बेटा मैंने टेस्ट चार्ज रख दिया, देख रहे हो टेस्ट चार्ज पे फोर्स लग रही है फील्ड की डायरेक्शन में। अब देखो मैंने फील्ड हटा दिया, अब देखो मैंने उसको उठा के let's say यहां रख दिया। अब तुम देख रहे हो बेटा टेस्ट चार्ज जहां रख रहा हूं ये वहीं भाग रहा है, देख रहे हो, ये जहां रख रहा हूं ये वहीं भाग रहा है, समझ रहे हो। तो ये बेसिकली आप लोगों का अगर आप देख रहे हो this is, है ना, दोबारा से इसको वापस लाता हूं, जरा ध्यान से देखो बेटा, ये हमारा टेस्ट चार्ज है। आप इसे उठा के यहां रखो, देखो ये इसे मैं यहां रख दूंगा तो फोर्स लगेगी फील्ड की डायरेक्शन में, मैं इसे उठा के यहां रख देता हूं, देखो जिस तरफ हमारा फील्ड लग रही है, ये जो ब्लू कलर की लाइन है ये आपका बेसिकली क्या है बच्चों, it is your test charge, it is basically force, ये फोर्स लग रही है। मैं अगर यहाँ पे फील्ड हटा दूं, है ना, let us remove field, तो आप देखोगे बेटा ये जो फोर्स है वो हमेशा रेडियली आउटवर्ड है। यहां रखोगे देखो रेडियली आउटवर्ड, यहां रखोगे रेडियली आउटवर्ड। अब ये फोर्स क्यों लग रही है, फोर्स क्यों लग रही है, उसका कारण फील्ड है। इस डायरेक्शन में आउटवर्ड फील्ड जा रही होगी जिसकी वजह से ये फोर्स इसके ऊपर लग रही होगी। अगर आप यहां से इस चार्ज को छोड़ दो, let's say मैं इसे यहां से छोड़ देता हूं, मैंने प्ले कर दिया, तो इस चार्ज का बेटा देखो फील्ड तुमने रेस्ट से छोड़ा, फील्ड की डायरेक्शन में फोर्स लगेगी, देखो धीरे धीरे वो बेसिकली उस डायरेक्शन में प्रोपेगेट होता गया। और अगर मान लो मैंने उठा के इसे उठा के यहां पे कहीं रख दिया, अब देखो जरा इसकी वेलोसिटी इस डायरेक्शन में थी, समझ रहे हो मेरे बच्चों, ये देखो मैं अगर उठा के यहां पे रख दूं तो तुम्हें फील आ रही है, उठा जा भाई तू नीचे आ जा, चलो यहां रख दूं, अब देखो जरा बेटा तुम्हें फील आ रही है यहाँ पे क्या हो रहा है, इसकी बेसिकली जिस डायरेक्शन में फोर्स है इवेंचुअली फोर्स लग लग के वो कर्व पाथ उस डायरेक्शन में हमारा चल जाएगा। तो मुद्दे की बात अगर मैं आपके सामने रखूं बेटा, अगर पॉजिटिव चार्ज है तो फोर्स फील्ड की डायरेक्शन में है। और ऐसे ही मेरे बच्चों अगर मान लो let's say मैंने यहाँ पे -2 कूलम ले लिया, let's say I have taken a -2 coulomb, अब -2 कूलम का जो फील्ड है वो इनवर्ड है, मैं एक सेकंड देख रहा हूं फील्ड इनवर्ड है, अब देखो ये पॉजिटिव चार्ज है, अब देखो फील्ड इनवर्ड है तो फोर्स फील्ड की डायरेक्शन में लगेगी। मैं यहां पे रख दूं, देख रहे हो मेरे बच्चों फोर्स ऐसे लगेगी, मैं ऐसे रख दूं, मैं ऐसे रख दूं, और इसका कारण क्या है, what is the reason, the reason is that the field is radially inward बच्चों, ठीक है जी। तो बाकी बेटा और भी इसके अंदर बहुत सारे हमारे केसेस हैं, आप चाहो तो अपने बना सकते हो। तो मुद्दे की बात, ये जो इलाका तुम देख रहे हो this is basically the electric field, और यही वो रीजन है कि एक चार्ज पार्टिकल दूसरे चार्ज पार्टिकल पे बच्चों फोर्स लगा देता है, ठीक है जी। तो आज का जो उद्देश्य है वो हमारा यही है आपके साथ यहां पे बच्चों डिस्कस करना।
तो आइए जरा डिटेल में इसे समझते हैं, ठीक है जी। थोड़ा सा पहले आपको फीलिंग दे दिया, अब थोड़ा सा मैथमेटिक्स के ऊपर जाते हैं, ये सारी स्टोरी है क्या। तो आओ जरा मेरे बच्चों, सीन ये है कि यार अगर मैं तुम्हारे सामने यहाँ पे लिखूं, है ना, electric field is force per unit test charge, तो अगर बेटा मैं यहाँ पे रखूं जो मैंने आपको बताया, अगर मैं टेस्ट चार्ज रखूं तो इस टेस्ट चार्ज पे जो फोर्स लग रही है वो लग रही है फील्ड की डायरेक्शन में। तुम देख रहे हो, the force is in the direction of electric field. तो बेसिकली कितनी फोर्स लगी है ना, मुद्दा वही है, कितनी फोर्स लगी per unit test charge is defined as the electric field. तो आइए मैं अब आपके सामने बेटा एक पॉजिटिव चार्ज की इलेक्ट्रिक फील्ड को निकालना चाहता हूं। अब आप जानते हो बेटा ये जो पॉजिटिव चार्ज है, इस पॉजिटिव चार्ज से आर डिस्टेंस पे जो इलेक्ट्रिक फील्ड होगी बेटा, it is basically radially outward direction. और मुझे इसका मैग्नीट्यूड निकालना है, इसका मैग्नीट्यूड निकालना है। पहले मैं तुम्हें इसकी वैल्यू बता देता हूं। इसकी वैल्यू जो होती है ये होती है KQ by R square. कैसे निकली मैं आपको अभी बताता हूं। आप क्या करते हो, यहां पे रखते हो एक अपना पॉइंट चार्ज, ठीक है ना, यहां पे रखते हो vinay sir क्या, एक पॉइंट चार्ज। तो let's say मैंने एक positive point charge Q naught यहां पे रख दिया। अब इस चार्ज की वजह से, ये टेस्ट चार्ज है, इस चार्ज की वजह से इस चार्ज पे एक इलेक्ट्रिक फील्ड गिरी, जिसकी वजह से इस चार्ज पे एक फोर्स लग जाएगी, जिसकी वजह से, क्योंकि पॉजिटिव चार्ज है, इलेक्ट्रिक फील्ड के डायरेक्शन में जाएगा, इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन में इसके ऊपर एक फोर्स लग जाएगी। तो अगर मैं तुमसे पूछूं यार ये फोर्स की वैल्यू कितनी है vinay sir, ये फोर्स की वैल्यू कितनी है, तो फोर्स की वैल्यू आप क्या लिखोगे, K Q Q naught upon Vinay sir R square, ये लिखोगे ना, K Q1 Q2 by R square, yes Vinay sir, Coulomb's law. और अगर बेटा मैं इस Q naught को उठा के नीचे ले आऊं तो F by Q naught की वैल्यू जो निकल के आएगी वो आएगी vinay sir कितनी, K Q by R square. और इसी को बेटा हम कहते हैं हमारी electric field. This is called as my electric field. बेटा बात समझ रहे हो, इसी का जो नाम है वो vinay sir क्या है हमारा, electric field. This is defined as the electric field. और the value of electric field is nothing, it is K Q by R square. इसको ऐसे भी आप सोच सकते हो कि अगर मैं आर को बढ़ा दूं, अगर है ना, अगर मैं आर को बढ़ा दूं तो इलेक्ट्रिक फील्ड जो है बेटा वो हमारी वीक हो जाएगी, और आर को कम कर दूं तो इलेक्ट्रिक फील्ड हमारी स्ट्रांग हो जाएगी। और इनफैक्ट बच्चों इसी तरह अगर मैं यहां पे आपके सामने एक नेगेटिव चार्ज लूं, है ना, ये माइनस क्यू की जगह नेगेटिव चार्ज लूं, तो आप याद रखिए इसकी जो इलेक्ट्रिक फील्ड होती है वो होती है अगेन रेडियली इनवर्स, और again the magnitude is defined as Vinay sir not simply K Q by R square. अब यहां पे एक और बड़ी इंटरेस्टिंग बात मैं आपको बता रहा हूं बेटा, हमने फॉर्मूला निकाला जरूर है ना एफ बाई क्यू करके, जबकि आइडियली उल्टा है। हम इलेक्ट्रिक फील्ड को force per unit test charge define करते हैं, बट आइडियली मैंने आपको बताया उल्टा है। इलेक्ट्रिक फील्ड होती है, दुनिया में इलेक्ट्रिक फील्ड होती है जिसकी वजह से फोर्स लगती है। तो अगर चार्ज पॉजिटिव हुआ तो फील्ड के डायरेक्शन में फोर्स लग जाएगी, अगर चार्ज नेगेटिव हुआ तो इलेक्ट्रिक फील्ड के ऑपोजिट आपकी फोर्स लग जाएगी। तो रीजन एक्चुअली आपको पता होना चाहिए कि हम क्योंकि पहले कूलम्स लॉ बना, बाद में इलेक्ट्रिक फील्ड बनी, बट आइडली दुनिया का अगर एग्जिस्टेंस देखा जाए तो फील्ड पहले से थी, फोर्स उसकी वजह से लग रही है। ठीक है जी, तो ये सारी बेटा हमारी आपके सामने स्टोरी है। और अगर मैं आपके सामने यहाँ पे एक छोटा सा पॉइंट और आपके सामने रख दूं यार, अगर बेटा इस स्क्रीन को दो हिस्सों में मैं डिवाइड कर दूं और आपके सामने सबसे पहले बेटा मैं बताऊं भैया पॉजिटिव चार्ज, तो पॉजिटिव चार्ज की इलेक्ट्रिक फील्ड कैसी होगी vinay sir? क्लियर हमें ये इंफॉर्मेशन होनी चाहिए। पॉजिटिव चार्ज की जो फील्ड होती है that is radially outwards, something like that, जो मैंने अभी आपके सामने बताई भी है ना, रेडियली आउटवर्ड्स है ना, जो हमने अभी यहां पे बनाई भी। अगर आपको इसका कोई मैग्नीट्यूड पूछ ले तो आपको पता होना चाहिए आर डिस्टेंस पे जो मैग्नीट्यूड होता है वो होता है KQ by R square. और ऐसे ही मेरे भाई अगर यहाँ पे कोई नेगेटिव चार्ज आ जाए तो नेगेटिव चार्ज की जो फील्ड होती है vinay sir वो होती है रेडियली इनवर्ड्स, वो अंदर की तरफ उसकी तरफ आ रही होती है। यही मैंने आपको बेटा सिमुलेटर के अंदर भी दिखाया है, यही मैं आपके सामने दोबारा फिर यहां पे दोहरा रहा हूं, जिसके ऊपर आपको पूरी क्लैरिटी बच्चों होनी चाहिए। मैग्नीट्यूड दोनों में सेम है, आर डिस्टेंस पे नेगेटिव चार्ज की फील्ड होगी KQ by R square, लेकिन होगी वो इनवर्ड ही। और अगेन ये पॉजिटिव चार्ज हुआ तो यही जो फील्ड होगी वो होगी हमारी यहाँ पे आउटवर्ड। और एक और बड़ी अच्छी बात बेटा याद रखो कि इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस जितनी पास पास होंगी उतनी फील्ड वहां पे स्ट्रांग होगी, स्ट्रांग फील्ड। और जितना बेटा इनका आपस में गैप बढ़ता जाएगा, दूर जाते जाओगे, it represents your weak field. ये भी एक बड़ा इंटरेस्टिंग पॉइंट है। देखो लॉजिकल बात है, तुम पास आओगे आर कम हो जाएगा, आर कम हो जाएगा तो फील्ड की वैल्यू स्ट्रांग हो जाएगी। तो ऐसे भी याद रखो जितनी इनकी स्पेसिंग कम है उतना फील्ड स्ट्रांग है, जितना इनके बीच में स्पेसिंग ज्यादा है उतना फील्ड हमारा वीक हो जाएगा। ऐसी नेगेटिव चार्ज के पास आ जाओगे तो लाइंस बहुत पास पास आ जाएंगी, तो you will get a strong field, आपको एक स्ट्रॉन्ग फील्ड की वैल्यू मिलेगी। और जितना तुम दूर दूर चले जाओगे उतना ही तुम्हें कमजोर फील्ड मिलेगा, you will get a weak field. ठीक है जी, तो स्पेसिंग से भी आप एक बार कई बार ऐसे डायग्राम दिया होता है तो स्पेसिंग कहां पे कम ज्यादा है वहां से वो अपनी इलेक्ट्रिक फील्ड के मैग्नीट्यूड को कमेंट बच्चों कर सकते हैं। ठीक है जी, तो बेटा मेरी तरफ से जो थी आपके सामने सारी इंफॉर्मेशन आ गई है। अब आइए कुछ सवालों को देखते हैं और बिल्कुल लड्डू प्रॉब्लम्स आपको पेपर के अंदर देखने को मिलते हैं डायरेक्ट। ठीक है जी, तो क्वेश्चन करते हैं सबसे पहले 2022 का सवाल देखिए, बड़ा सिंपल क्वेश्चन है। कह रहे हैं हमें 2 point charges A of magnitude 8 into 10 की पावर -6 और दूसरा एक चार्ज है जिसका मैग्नीट्यूड इतना ही है बट नेगेटिव है। तो जरा ध्यान से देखो बेटा, एक चार्ज क्यू है, एक और चार्ज है जो कि हमारा माइनस क्यू है, और हमें यहाँ पे क्यू की वैल्यू गिवन है, हमें क्यू की वैल्यू गिवन है कितनी, 8 into 10 raise to power -6, 8 into 10 raise to power -6 coulomb, ये हमें क्यू की वैल्यू गिवन है। ठीक है जी, are placed at a distance d apart, ये जो है ये आपस में डी डिस्टेंस पे पड़े हुए हैं, ये they are placed at a distance Vinay sir d apart, d distance पे पड़े हुए हैं। यस विनय सर, बात आपकी बिल्कुल सही है। हमें इनके मिडिल पॉइंट पे इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू गिवन है, जहां तक मुझे याद है। The electric field at a middle point O between the charges is this value. तो हमें इनके मिडिल पॉइंट पे इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू गिवन है, ठीक है जी। अब जरा दिमाग से सोचना बेटा, और हमें चार्ज का मैग्नीट्यूड निकालना है। हमें क्या निकालना है? हमें डिस्टेंस डी निकालना है, हमें डिस्टेंस डी निकालना है। ओके, कोई टेंशन नहीं है। अब बेटा जरा अकल से सोचना, एक चार्ज क्यू का एक पॉइंट पे जो इलेक्ट्रिक फील्ड होगा वो आउटवर्ड होगा, उसकी वैल्यू ई होगी। और अगर मैं ये डिस्टेंस आपसे ले लूं, this distance is let's say d by 2, ये डिस्टेंस हमारा d by 2 है। अगर मिडिल पॉइंट है तो देखो सिमेट्रिकली यहां से भी हमारा डिस्टेंस जो होगा वो d by 2 होगा। तो अगर इस इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू निकाली जाए तो बेटा ये वैल्यू निकल के आएगी KQ upon KQ, इस पॉइंट चार्ज की निकल के आएगी KQ upon distance का स्क्वायर। आप क्या करेंगे, simply KQ upon d by 2 का स्क्वायर कर लेंगे। हाँ जी विनय सर, अपन ये कर लेंगे, ये कर लेंगे कि नहीं कर लेंगे? बिल्कुल कर लेंगे, है ना। अब ऐसे ही अगर मैं माइनस क्यू ले लूं, अगर ऐसे ही बच्चों मैं माइनस क्यू सामने ले लूं, तो इस माइनस क्यू की जो इस पॉइंट पे इलेक्ट्रिक फील्ड गिरेगी बेटा वो होगी हमारी रेडियली इनवर्ड, वो होगी उसी की तरफ। मेरी बात समझ रहे हो? पॉजिटिव चार्ज का फील्ड आउटवर्ड होगा, ऐसे ही जो नेगेटिव चार्ज होगा विनय सर यहां पे, इस नेगेटिव चार्ज का भी जो इलेक्ट्रिक फील्ड होगा वो टुवर्ड्स that charge होगा, वो उसी की तरफ निकल के आएगा, that is also radially inward. तो अगर मैं तुमसे बेटा यहां पे एक सिंपल सी भाषा में पूछूं, what is the net electric field, middle point पे जो नेट इलेक्ट्रिक फील्ड है वो कितनी है? That is Vinay sir simply 2E, ये 2E के बराबर होगी। आप देख रहे हो ई भी जा रही है और इसकी भी ई जा रही है और नेगेटिव चार्ज की भी ई आ रही है, तो net electric field at that point is simply 2E। और अगर बेटा इसकी वैल्यू निकाली जाए, ये निकल के आएगी 2 टाइम्स ऑफ KQ upon बेटा डी स्क्वायर, ये डी स्क्वायर बाय 4 है तो ये बाय 4 जो है ये ऊपर आ जाएगा। तो this net electric field guys comes out to me as 8 KQ by d square. और यार ये जो हमें नेट इलेक्ट्रिक फील्ड है बेटा, हमें इसकी वैल्यू गिवन है, this is basically your net electric field. और यहां से बेटा हमें डी निकालनी है, तो मुझे लगता है बेटा आप यहां पे समझ गए होंगे क्या करना है अपने को। आंसर आपका ये निकल आएगा 8 KQ by d square. तो के की वैल्यू बेटा आप जानते हैं 9 into 10 raise to power 9 upon Vinay sir d square into Q। Q की वैल्यू भी बेटा आप जानते हैं 8 इंटू 10 की पावर -6, 8 इंटू 10 की पावर -6। ये नेट फील्ड है जो कि 6.4 इंटू 10 की पावर 4 के बराबर है। तो आप देख सकते हो इस पूरी इक्वेशन में एक ही वेरिएबल था और वो था हमारा d। यहां से आप अपना d निकालो, d की वैल्यू आपको मिल जाएगी। तो you will get lots of lots of direct question on this बच्चों। यस सर, करेक्ट है। This is the session on electric field, ये इलेक्ट्रिक फील्ड का सेशन है बच्चों, ठीक है। और ऐसे बहुत सारे क्वेश्चन बेटा पेपर के अंदर आए हैं, मैं आपको दिखाता हूं। देखिए आप बड़े डायरेक्ट क्वेश्चन आए हैं, लाइक जरूर कर देना। बहुत सारे बच्चे शायद पहली बार देख रहे हो, सब्सक्राइब इस चैनल को बेटा कर लीजिएगा। देखो यार बड़े सिंपल सवाल है, एक और हमारा ये सवाल आपके सामने है, पॉइंट चार्जेस की इलेक्ट्रिक फील्ड की बात हो रही है। कह रहे हैं 3 charges q by 2, q and q by 2 are placed at 3 corners ABC of square. तो देख लो A B and C है ना, sorry A B D, not C, ABD, basically ये ABD not C, थोड़ा चेंज कर देते हैं, at ABD of the corner, है ना, है ना। और यहाँ पे और इस पॉइंट पे हमें इलेक्ट्रिक फील्ड निकालनी है। बेसिकली देखो यहाँ Q/2 है, यहाँ Q है, यहाँ Q/2 है, इस पॉइंट पे हमें इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू निकालनी है वेक्टर फॉर्म में, जो भी रिजल्टेंट निकल के आया। तो बेटा शुरू करते हैं इस क्वेश्चन को, बहुत सिंपल सा सवाल है। देखो यार ये हमारा Q/2 charge है ना, this is basically Q/2, मैं यहाँ बना देता हूँ, ये Q/2 है। यहाँ पे जो चार्ज है ये आपके सामने Q लिखा हुआ है, यहाँ पे जो चार्ज है again this is basically Q/2। तो पहली चीज तो बेटा बहुत क्लियर कर लो, इस पॉइंट पे इलेक्ट्रिक फील्ड इस Q/2 की वजह से जो निकलेगी वो निकलेगी E1, वो निकलेगी रेडियली आउटवर्ड। ये पॉजिटिव चार्ज है, पॉजिटिव चार्ज की जो फील्ड होगी vinay sir वो होगी radially outward, that is E1। ऐसे ही जितनी ये हमें आउटवर्ड देगा इतनी ही फील्ड हमें ये पॉजिटिव चार्ज भी आउटवर्ड देगा radially in the upward direction. तो उसे भी E1 ही कह लेते हैं because same magnitude है और इनका आपस में जो डिस्टेंस है बेटा वो भी सेम है। स्क्वायर की लेंथ भी हमें कुछ गिवन होगी, है ना, स्क्वायर की लेंथ जो है स्क्वायर ऑफ साइड है, स्क्वायर की जो साइड है वो ए है, है ना, तो the side of the square is a, तो this is a, this is a and this is a, this is also a। तो बेसिकली अगर मैं E1 की वैल्यू निकालूं तो E1 बेटा निकल के आएगी K Q by A square, K Q by R square, K Q, Q यहाँ पे Q/2 है, है ना, और मैं Q चलो कैपिटल ले लेता हूं, अगर मैंने कैपिटल लिख ही दिया वहां पे तो K Q है ना, Q मेरा Q/2 है अपॉन बेटा डिस्टेंस का square, that is A square. इतनी ही फील्ड बेटा ये देगा, इतनी ही फील्ड देगा E1 E1 है ना, आपस में 90 डिग्री पे। इसके अलावा ये जो पॉइंट चार्ज है Q, इसका जो डिस्टेंस होगा उस पॉइंट से वो होगा vinay sir हमारा √2a। तो उसकी जो इलेक्ट्रिक फील्ड वहां पे गिरेगी, इसकी जो इलेक्ट्रिक फील्ड बेटा वहां पे गिरेगी अगेन उसकी वैल्यू होगी अलग से रेडियली आउटवर्ड, वो वैल्यू होगी E2, वो होगी vinay sir E2। अगर मैं तुमसे पूछूं what is the value of E2, तो तुम्हारे दिमाग में फटाफट आना चाहिए vinay sir K Q, Q is the distance upon बेटा टोटल डिस्टेंस का स्क्वायर, और टोटल डिस्टेंस जो है बेटा वो हमारा कितना है √2a का स्क्वायर, √2a का स्क्वायर। बेटा हमें स्मॉल क्यू में ही गिवन है तो I guess मैं स्मॉल क्यू ही यूज करता हूं, that is a better thing to use here, ठीक है। तो ये स्मॉल क्यू में ही लिखना फिर ठीक रहेगा। तो let us write this as small q, this is also writing it as small q। तो बेटा अगेन के क्यू अपॉन डिस्टेंस का स्क्वायर आप करोगे आपको वो वैल्यू मिल जाएगी, है ना, उस पॉइंट चार्ज की इलेक्ट्रिक फील्ड। अब बेटा नेट इलेक्ट्रिक फील्ड आपको निकालनी है, देखो लाइफ आपकी पूरी चिल है, एक इलेक्ट्रिक फील्ड E1 इधर है, एक इलेक्ट्रिक फील्ड E1 इधर है, आपको नेट इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू निकालनी है। बड़े आराम से बेटा आप अपना दे सकते हैं जवाब। आपको क्या करना है, देखो E1 और E1, मैं अगर अगली स्लाइड पे जाऊं, आप जरा अकल से सोचो बेटा, एक E1 horizontal है, एक E1 vertical है, एक E1 vertical है, तो इन दोनों का जो रिजल्टेंट होगा E1 E1 जो 90 डिग्री पे पड़े हैं उनका जो रिजल्टेंट होगा वो होगा √2 E1, वो होगा हमारा vinay sir कितना रूट E1 E1 का रिजल्टेंट √2 E1, और √2 E1 की ही डायरेक्शन में E2 है, √2 E1 की डायरेक्शन में ही हमारा E2 है। तो मैं अगर तुमसे पूछूं what is the net field, तो नेट फील्ड बेटा हमारी कितनी निकल के आ रही है? The net electric field guys comes out to be √2 E1 plus E2। कितनी है vinay sir? √2 E1 plus vinay sir E2। तो अगर मैं यहां से इसकी वैल्यू निकालूं तो मुझे लगता है मेरा हो जाएगा काम। √2 E1, E1 की value K Q by vinay sir 2A square, K Q by vinay sir 2A square plus vinay sir E2 करूं K Q upon 2A square plus K Q upon vinay sir 2A square। मैं ठीक लिख रहा हूं? √2A का स्क्वायर करोगे 2A square आ जाएगा। तो this net electric field बच्चों कम्स आउट टू बी, आप देखिए K Q by 2A square common, 2A square common निकाल दो और साफ साफ मुझे दिख रहा है अंदर आ जाएगा √2 plus 1। Simply easy peasy lemon squeezy. फटाफट बल्ले बल्ले कर दो यार अगर ये पॉइंट समझ में आ रहा है। तो ये इलेक्ट्रिक फील्ड हम निकाल रहे हैं, समझ रहे हो, है ना। और के को लिख दो 1/4 पाई एप्सिलॉन not, और मैं देख पा रहा हूं यहाँ पे, ठीक है। अगर इस 2 को अंदर ले जाओ तो बेसिकली ये आ जाएगा 1/√2 प्लस 1/2, तो 1/√2 प्लस 1/2, देख रहे हो, ए ऑप्शन आपका सही आंसर बेसिकली निकल आएगा। यस सर गाइस, बल्ले बल्ले यार, बहुत प्यारे मक्खन मलाई वाले सवाल है। और अगेन मैंने आपको वो सारे क्वेश्चंस करवाए हैं जहां पे आप पॉइंट चार्ज की वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड को निकाल रहे हो। आप जरा ध्यान से देखना बेटा, अगला कंसेप्ट जो मैं आपके साथ डिस्कस करने वाला हूं ये भी बड़ा इंटरेस्टिंग कंसेप्ट है, और वो कंसेप्ट है हमारा नल पॉइंट का। सबसे पहले तो बात मैं आपको बताऊं यहां पे नल पॉइंट का मीनिंग क्या है। नल पॉइंट का बेटा अर्थ होता है ऐसा पॉइंट, पहले तो आपको मीनिंग पता होना चाहिए, ऐसा पॉइंट जहां पे हमारी नेट इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो हो, उस पॉइंट को हम कहते हैं vinay sir हमारा नल पॉइंट, ठीक है ना। तो पेपर में सीधा क्वेश्चन आते हैं आपके सामने, फाइंड the null point. तो कैसे नल पॉइंट निकालना है, बड़ी सीधी सी बात है, पहले सुन लो समझ लो, बाद में इसका शॉर्टकट बताऊंगा आपको। देखो यार, एक चार्ज 9Q है, एक चार्ज 16Q है। आपको इन दोनों के सिस्टम की वजह से एक ऐसा पॉइंट बताना है जहां पे नेट इलेक्ट्रिक फील्ड कितनी हो vinay sir, जीरो। तो इसका सबसे बढ़िया तरीका क्या होता है, आप इस पूरे सिस्टम को तीन रीजन्स में तोड़ लो। मैं आपके सामने बनाता हूं तीनों रीजन्स। एक ये वाला रीजन आ जाएगा, एक ये वाला रीजन आ जाएगा और एक इनके मिडल वाला। एक आ जाएगा रीजन 1, एक आ जाएगा इनके बीच का रीजन रीजन 2, एक आ जाएगा रीजन 3 ये वाला। तो बेसिकली ये 1 और 3 जो है ये हमारे आउटर रीजन हैं, ये 9Q के आउटर है, वो 16Q के आउटर है, और जो मिडल रीजन है वो हमारा रीजन 2 है। अब जरा अकल से बेटा सोचना है, अगर मान लो मैं यहां पे एक पॉइंट लूं तो इस 9Q को जो फील्ड होगा, जो 9Q होगा इसका फील्ड 9Q क्या है, आउटवर्ड फील्ड फेंकेगा, आउटवर्ड मतलब इधर भी फेंकेगा, इधर भी फेंकेगा और इधर भी फेंकेगा। तो 9Q का जो फील्ड है वो इस पॉइंट पे आएगा इधर को। और ऐसे बेटा अगर मान लो कोई पॉइंट मैं यहां पे ले लूं तो आपको ये बात पता होनी चाहिए, इस 9Q का इधर तो इधर आएगा, इस पॉइंट पे इधर जाएगा, और अगेन अगर आउटर इधर ले लूं तो इधर भी जो फील्ड आएगा वो इधर आएगा। बेसिकली ये जो ब्लू कलर के एरोज हैं ये 9Q की फील्ड बता रहे हैं in both in all the regions, है ना। तो 9Q से आउटवर्ड इधर जाएगी, 9Q से आउटवर्ड इधर जाएगी। अब ऐसे ही मेरे बंधु 16Q को पकड़ लो। 16Q भी हमारा एक पॉजिटिव चार्ज है, तो पॉजिटिव चार्ज की एक तो फील्ड इधर निकलेगी आउटवर्ड, इधर निकलेगी आउटवर्ड। I hope आप समझ पा रहे हो बच्चों। और अगेन बच्चों अगर मैं इस रीजन में निकाल लूं यहाँ पे, है ना, अगर इस पॉइंट पे निकालूं तो इसकी आएगी आउटवर्ड, तो इधर आ सकती है, और अगेन अगर इधर हम देखें तो इधर भी आ सकती है। तो आइडियली बेटा आपको साफ साफ दिख रहा है कि इस रीजन में दोनों फील्ड ऐड हो रही हैं, इस रीजन में भी दोनों फील्ड ऐड हो रही हैं, तो नेट फील्ड जीरो होने का सवाल ही पैदा नहीं होता। नेट फील्ड जीरो जो हो सकती है वो मिडल वाले रीजन में ही आपकी पैदा हो सकती है, जहां पे वो कैंसिल कर सकती है एक दूसरे को। तो इसका एक सिंपल सा बेटा यहाँ पे एक तो ये कॉमन सेंस होगी, हमने यहाँ पे इसको निकाल लिया जजमेंट देके। तो आप अगर इसे फटाफट चलो सॉल्व भी कर लो। Let's say मेरा 9Q से जो डिस्टेंस है वो x है, तो टोटल डिस्टेंस अगर d है तो ये डिस्टेंस बेटा जो होगा ये होगा हमारा बेसिकली 16Q से d minus x। तो 9Q की जो इलेक्ट्रिक फील्ड है यहाँ पे ब्लू कलर वाली, तो उसकी वैल्यू कितनी होगी, K 9Q upon x square. ध्यान से सुनो, 9Q की जो इलेक्ट्रिक फील्ड होगी K 9Q by x square, बिल्कुल लॉजिकल बात है, KQ by are square. और ऐसे ही 16Q की जो फील्ड होगी यहाँ पे, 16Q की जो फील्ड होगी वो होगी K 16Q upon d minus x का स्क्वायर। बेटा जल्दी बताओ यार, क्या सहमत हो तुम लोग, क्या तुम लोग सहमत हो? 16Q का जो इलेक्ट्रिक फील्ड होगा वो आउटवर्ड होगा और उसकी वैल्यू कितनी होगी, K 16Q upon इनके बीच के गैप का square upon d minus x का स्क्वायर। अगर ये लाइफ बेटा हमारी सेट है, अगर आप समझ गए तो वैसे ही बेटा बल्ले बल्ले देखो ये हमारा यहां से कट गया। सिंपली बेटा आप इस चीज को इधर ले जाओ, इस चीज को उधर ले जाओ, फिर अंडर रूट ले लो, तो 9 का अंडर रूट बेटा आ जाएगा 3, 3 times d minus x is equal to बेटा 4x, 16x square का अंडर रूट आ जाएगा 4x, तो 3d minus 3x equal to vinay sir 4x, 7x जो है ये 3d के बराबर है, और यहां से बच्चों हमारा आंसर निकल के आएगा x का 3d by 7। तो मतलब ये वो पॉइंट है, ये वो पॉइंट है, है ना। मैंने बेसिकली यहां से अंडर रूट भी ले लिया साथ साथ, जहां पे आपका बेसिकली नेट इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो निकल के आएगा। अब बेटा इसका एक सिंपल रेडीमेड शॉर्टकट भी है, इसका एक सिंपल रेडीमेड शॉर्टकट भी है, पीडीएफ आपको मिल जाएगा बेटा, डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, don't worry about that. PYQ भी करेंगे यार, पहले जो चल रहा है वो तो देख लो, है ना। हाँ, आप जरा ध्यान से सुनना बेटा, मैंने आपके सामने आगे ना शॉर्टकट भी लिख दी है, मैंने आपके सामने ना यहाँ पे शॉर्टकट भी लिख दी है। शॉर्टकट हमारा ये है कि यार अगर हमारा 9Q और 16Q का एक सिस्टम है, मतलब if I have a system of like charges, तो याद रखिए बेटा नल पॉइंट हमारा मिडल रीजन में निकलता है। Null point lies in the middle region, पहला पॉइंट हमारा ये है, नल पॉइंट मिडल रीजन में निकलता है। और जो मिडल में भी जो चार्ज हमारा मैग्नीट्यूड में छोटा है, जो चार्ज हमारा मैग्नीट्यूड में है ना स्मॉल, ये वैसे भी छोटा ही है 16q से, बट अगर मैग्नीट्यूड में जो छोटा है उसको अगर हम लें तो नल पॉइंट की जो लोकेशन निकल के आएगी ये होगा हमारा कौन सा पॉइंट, नल पॉइंट। तो नल पॉइंट की जो vinay sir लोकेशन निकल के आएगी from the charge smaller in magnitude, उसकी जो वैल्यू होगी x, वो होती है d upon under root of cubic by q small plus 1। अगर आप देखो तो एक सेकंड में आपका आंसर आएगा d upon बेटा under root of cubic, बड़ा चार्ज बेटा हमारा 16q, छोटा चार्ज हमारा बेटा 9q बेटा प्लस 1। तो अगर आप देखो थोड़ी सी भी अकल लगाओ ये आपके सामने आ जाएगा d upon बेटा q से q cut गया 4/3 आ जाएगा, प्लस 1 करो एलसीएम ले लो तो 3d/7 x की वैल्यू सॉल्व करके निकल रही है, और यही वैल्यू बेटा हमारी सॉल्व करके यहाँ पे भी निकल के आई है 3d/7। देख रहे हो मेरे बच्चों, 3d/7। Yes sir, done है मेरे बच्चों, डन है 3d/7। तो ये सारी बेटा हमारी मोटी मोटी कहानी है जो आपको अपने दिमाग में रखनी है। अगर सिस्टम ऑफ लाइक चार्ज, कंडीशन ये है, लाइक चार्जेस के सिस्टम में नल पॉइंट हमारा मिडल रीजन में लाई करेगा और उसकी वैल्यू इसके बराबर होगी। और ऐसे बेटा अगर अनलाइक हमारा सिस्टम हो गया, अनलाइक 9q देख रहे हो, देखो स्क्रीन पे 9q देख रहे हो और उधर हमारा -16q देख रहे हो, तो 9q और -16q में याद रखना बेटा नल पॉइंट हमारा लाई करता है आउटर रीजन में, null point lies in the outer region, ये भी एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इंपॉर्टेंट पॉइंट है। अगर हमारे अनलाइक चार्जेस हैं एक सिस्टम के अंदर तो नल पॉइंट बाहर की तरफ आएगा और किस तरफ आएगा, towards a charge smaller in magnitude, उस चार्ज की तरफ आना है जहां पे वो मैग्नीट्यूड में छोटा है। अब जरा ध्यान से देखना, आउटर ये भी है, ध्यान से देखो जरा मेरी बात को बेटा, अगर अनलाइक चार्जेस हो गए, आउटर ये भी है, इसको रीजन 1 बोल दिया, इसको रीजन 2 बोल दिया, इसको रीजन 3 बोल दिया। अब हमने रीजन 2 तो वैसे ही छोड़ देना, मिडल में तो वैसे ही नहीं आएगा, चांस ही नहीं है आ जाए, है ना। आप सोच के देखो ना क्यों नहीं आएगा। सेम वही वाली स्टोरी बेटा लगाओ यहाँ पे भी, कौन मना कर रहा है कि अगर मैं तुमसे कहूं कि यार ये हमारा 9q charge है, ये 9q charge है, तो 9q का फील्ड क्या होगा, आउटवर्ड। इस पॉइंट पे अगर मैं देखूं तो let's say outward, इस रीजन में देखूं तो अगेन आउटवर्ड, 9q बाहर की तरफ फेंकेगा और इधर फेंकेगा आउटवर्ड, मेरी बात समझ रहे हो। और ऐसे ही अगर -16q को पकड़ो तो -16q का बेटा जो फील्ड होगा वो इनवर्ड होगा। अब ये नेगेटिव चार्ज है तो ये इनवर्ड मतलब इसकी इस रीजन में इसकी तरफ आएगी और यहां से भी इसकी तरफ जाएगी, तो इनवर्ड मतलब यहां से भी इनवर्ड और इनवर्ड मतलब यहां से भी इनवर्ड। तो तुम्हें साफ साफ दिख रहा है ना कि मिडल रीजन में तो ऐड हो रही है, मिडल रीजन में तो ऐड हो रही है, तो मिडल रीजन में वैसे ही नहीं आ सकती। आउटर में कटने का स्कोप है, इधर भी कट सकता है, इधर भी कट सकता है। अब इन दोनों में कौन सा लेना है, उस तरफ नल पॉइंट आएगा जहां पे चार्ज मैग्नीट्यूड में छोटा है। ये मैंने लिखा है स्मॉलर इन मैग्नीट्यूड। तो देखो वैसे तो नेगेटिव -16q 9q से छोटा है, -16q 9q से छोटा है ना, वो नेगेटिव नंबर है, बट हमें वो नहीं देखना, हमें मैग्नीट्यूड में जो छोटा है वो देखना है। 9q vinay sir magnitude में छोटा है, तो जो चार्ज मैग्नीट्यूड में छोटा है नल पॉइंट उसकी तरफ आएगा। तो आप देख सकते हो 9q हमारा मैग्नीट्यूड में छोटा है -16q से, इसका मॉड 16q हो गया, ये 9q, तो इस तरफ बेसिकली हमारा नल पॉइंट आएगा, इधर हमारा नल पॉइंट नहीं आएगा। और अगर ये डिस्टेंस मैं इस पॉइंट का यहां से x ले लूं, है ना, तो इस x की वैल्यू जो है बेटा वो एग्जैक्टली वही है, क्यूबिक बाई क्यू स्मॉल का अंडर रूट। और बेटा याद रखना यहां पे ना ये है ना, ये जो हमने यहां पे लिखा है ना, ये जो रूट है सिर्फ क्यूबिक और क्यू स्मॉल में है, वन में नहीं है। तो यहां पे मैं देख रहा हूं ये वन में भी दिख रहा है, तो इसे थोड़ा सा मैं ठीक कर देता हूं। I hope आप समझ पा रहे हो, ये कुछ ऐसा है, है ना। हाँ, तो बस यहाँ पे +1 की जगह -1 है और हमें यहाँ पे रूट के अंदर मॉड लेना है, ठीक है जी। तो मैं अगर आपके लिए यहाँ पे सॉल्व कर ही दूं तो x की वैल्यू बेटा एक सेकंड में निकाल लेंगे, d upon, देखो जरा यहाँ पे under root of mod of cubic, बड़े वाला कौन है, वो हमारा -16q है, मॉड करोगे तो प्लस ही आ जाएगा, मतलब तुम्हें इसका मैग्नीट्यूड ही लेना है, मॉड का मतलब सिर्फ मैग्नीट्यूड, तो बड़े वाले का मैग्नीट्यूड अपॉन छोटे वाले का मैग्नीट्यूड -1। बच्चों सीधा ठोकिए, एक सेकंड में आपका आंसर निकलेगा। देखो ये मैं अगर सॉल्व करूं, ये d upon बेटा ये आ जाएगा 4/3 -1, एलसीएम ले लो तो x की वैल्यू सॉल्व करके ये ऊपर आ जाएगी, ये हमारी 3d निकल आएगी। अब एक सवाल देखो यार, एक तो बल्ले बल्ले कर देनी है कि हमें सर शॉर्टकट पता लग गया, ये बड़ा ही फेमस कैटेगरी ऑफ क्वेश्चन है। साथ ही साथ बच्चों मुझे फटाफट जरा चैट बॉक्स में ये भी बता दो, तुम्हें इसका लॉजिक पता लग रहा है कि इधर क्यों आएगा, लॉजिक समझ में आ रहा है क्यों हमने छोटे की तरफ ही लिया, why we take it towards the smaller charge. हाँ क्यों लिया बताओ, स्मॉलर की तरफ हमने क्यों लिया, उसका रीजन सर सोचने वाली बात है, ये चार्ज मैग्नीट्यूड में छोटा है, अगर तुम उधर चले गए, अगर तुम उधर चले गए तो ये चार्ज छोटा था, तुम इससे दूर भी चले गए बेटा, इसकी फील्ड बहुत कमजोर हो जाएगी। अगर ये इलेक्ट्रिक फील्ड मैं ले लूं छोटे वाले की E1 और ये जो रेड वाली है ये -16q की है, अगर वो मैं ले लूं E2, तो बेटा ये तो साफ साफ दिख ही रहा है ना, इस रीजन में E1 जो है ये बहुत गरीब होगा E2 के मुकाबले, कटने का तो सवाल ही पैदा नहीं होता। चार्ज तुम्हारा छोटा है, चार्ज छोटा हो गया, डिस्टेंस भी बढ़ गया, मर गया बेचारा, KQ by R square, तो Q भी छोटा हो गया, डिस्टेंस भी बढ़ गया, तो उसकी फील्ड तो बहुत कम हो जाएगी, तो कैंसिल होने का सवाल ही पैदा नहीं होता। कैंसिलेशन की प्रोबेबिलिटी वही बनेगी जहां पे तुम उसकी फील्ड को थोड़ा कमजोर करो, उससे दूर जाओ और इसके थोड़ा सा पास आओ, वहां पे हमारा कैंसिल हो सकता है। तो बड़ा लॉजिकल है हमारा आंसर, एग्जैक्टली बिल्कुल।
बिल्कुल बेटा, तो यार ये सवाल है, ये सवाल आपका एक होमवर्क है, करके आना, ठीक है। और मैं आपको बता देता हूं, ये देखो इसी ये हमारा 2023 का, ये ऐसा नहीं है कि मैं आपको जो पढ़ा रहा हूं ऐसा नहीं आता, ये हमें पता है बेटा एग्जैक्टली क्या चीजें पेपर में पूछी जाती हैं। मैं हमेशा अपने सेशंस के अंदर ये बात बोलता हूं बेटा, you should know that I know, तुम्हें ये पता होना चाहिए कि मुझे पता है। तो ये देखो आप, इसी साल का सवाल है और ऐसे ही कुछ आपसे यहाँ पे नेट फील्ड यहाँ पे जीरो पूछी गई है, है ना। फिर देखो जहां पे फील्ड जीरो होगी वहां पे इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स भी जीरो होगी ना, है ना। तो ये बिल्कुल प्रोटॉन वही देखो, एक चार्ज पॉजिटिव है एक चार्ज नेगेटिव है, समझ रहे हो मेरी बात को? तो एक पॉजिटिव एक नेगेटिव, हमें एक और पॉइंट पे फील्ड की जीरो वैल्यू निकालनी है। अब आपको पता है यार ये अनलाइक चार्जेस का सिस्टम है, आउटर रीजन में आएगा और फॉर्मूला जो आप यूज करोगे वो ये वाला करोगे, ठीक है जी। तो करना फटाफट अपना आंसर मुझे होमवर्क के अंदर बताना आपका क्या निकल के आता है, ठीक है जी। चलिए अब आगे बढ़ेंगे बेटा इसी के साथ, let us move towards the next concept जो आपके साथ मैं डिस्कस करने वाला हूं, वो है बेटा अब हमारी electric field due to continuous bodies. कुछ कंटिन्यूअस बॉडीज हैं, उनकी इलेक्ट्रिक फील्ड बेटा हमें फॉर्मूले उनके याद रखने हैं, because बहुत सारे फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन पेपर के अंदर आपको रेडीमेड दिखाई देते हैं। तो सबसे पहले बेटा आपको पता होना चाहिए वायर की इलेक्ट्रिक फील्ड। अब जरा ध्यान से सुनना, देखो पॉइंट चार्ज की सबको पता है KQ by R square. अब मान लो एक हमारी इनफाइनाइटली चार्ज्ड वायर है, इनफाइनाइटली चार्ज्ड वायर है, इस वायर के परपेंडिकुलर डिस्टेंस वाले किसी एक पॉइंट पे है ना, जो इससे आर डिस्टेंस पे है, this is infinite wire, और आर डिस्टेंस पे जो हमारी इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू होती है बेटा उसका फॉर्मूला होता है 2K lambda by R. अब के तो बेटा आप जानते हो 9 × 10 की पावर 9 है ना, 9 × 10 की पावर 9। मैं एक बार इस के को ऐसे नहीं लिखना चाहता, मैं इस के को जो हमारा स्टैंडर्ड जैसे हम छोटा के लिखते हैं ना, हाँ ये टाइपिंग में छोटा के ऐसे दिख रहे हैं, लेकिन हाँ मुझे जो पर्सनली पसंद है मैं उस के की फॉर्म में इसे लिखूंगा ताकि आपको भी वैसे ही दिमाग में ये बस जाए। तो 2K lambda by R, ये होती है हमारी electric field due to infinite charged wire. अब बस लैम्डा को सीखना इंपॉर्टेंट है। Lambda is you know guys linear charge density, coulomb per metre, कितना चार्ज है इसकी यूनिट लेंथ पे। इसे आप ऐसे सोचिए बेटा, अगर मैं तुम्हारे सामने ये हमारी एक वायर है और इस वायर पे पूरा चार्ज चढ़ा हुआ, इनफाइनाइट वायर है ये, है ना, इस वायर पे पूरा चार्ज चढ़ा हुआ है, और मैं तुमसे पूछूं यार मुझे इस वायर के अगर 1 मीटर की मैं लेंथ ले लूं, इस 1 मीटर की लेंथ पे जो मुझे बेसिकली चार्ज दिखाई दिया, let's say वो दिखाई दिया हमें 2 कूलम, तो बेसिकली लैम्डा का मतलब हो गया 2 कूलम पर मीटर। तो इसका मतलब क्या है, लैम्डा का मतलब है लीनियर चार्ज डेंसिटी, कितना चार्ज है ऑन यूनिट लेंथ। मतलब अगर मैं 1 मीटर की लेंथ ले लूं इस वायर की तो मुझे वहां पे 2 कूलम चार्ज दिखाई देगा। और कहीं से भी ले लो, आपने नीचे से अगर एक मीटर की लेंथ ले ली, अगर ये 1 मीटर की लेंथ है तो इसके ऊपर जो चार्ज दिखाई देगा वो हमें 2 कूलम दिखाई देगा। तो लीनियर चार्ज डेंसिटी का मतलब है चार्ज ऑन यूनिट लेंथ। तो एक वायर का हमें लीनियर इनफाइनाइट वायर है तो देखो टोटल चार्ज तो इनफाइनाइट हो गया ना, इनफाइनाइट वायर पे टोटल चार्ज तो इन्फिनिटी होगा, तो इसलिए हमने इसको टोटल चार्ज की टर्म में डिफाइन नहीं किया, हमने चार्ज पर यूनिट लेंथ की टर्म में डिफाइन किया है। तो तो जो वो होता है हमारा लैम्डा, तो वैल्यू जो होती है इलेक्ट्रिक फील्ड की वो होती है 2k lambda by r। अगर पॉजिटिव वायर है तो आउटवर्ड होगी, लॉजिकल है, नेगेटिव वायर है तो फील्ड जो होगी वो हमारी इनवर्ड होगी। फॉर्मूला इसका याद रखना है। सवाल आपके सामने है, क्वेश्चन देखो, ये हमारा इसी साल का, I guess ये PYQ यहाँ पे लिखना मैं भूल गया, ये 2023 का PYQ है, ये इसी साल क्वेश्चन आया बच्चों, 2023 का ये हमारा PYQ है, ठीक है जी। तो देखिए इस क्वेश्चन को, बहुत ही सिंपल प्रॉब्लम है। हम ये कह रहे हैं कि electron revolves around an infinite cylindrical wire having uniform linear charge density 2 into 10 की पावर -8। समझ रहे हो, एक हमारा इनफाइनाइट चार्ज्ड वायर है, मैं यहां बना देता हूं, this is a wire, और इनफाइनाइटली चार्ज्ड है, मतलब इस पूरी वायर पे हमारा चार्ज जो है ये चढ़ा हुआ है, इस पूरी वायर पे जो हमारा चार्ज है ये चढ़ा हुआ है। इस वायर से आर डिस्टेंस पे, परपेंडिकुलर डिस्टेंस are पे हमने क्या किया, हमने एक इलेक्ट्रॉन रख दिया, ऐसे ही है कुछ, एन इलेक्ट्रॉन। तो एक इलेक्ट्रॉन रख दिया, मतलब मैंने यहां पे एक चार्ज रख दिया, that is basically negative E, minus E. अब आप बेटा जानते हैं पॉजिटिव नेगेटिव को अपनी तरफ अट्रैक्ट करेगा, पॉजिटिव नेगेटिव को अट्रैक्ट करेगा। और अगर तुमसे बेटा इस फोर्स की वैल्यू को पूछा जाए तो ये जो फोर्स होगी बेटा, ये याद रखना, ये फोर्स होती है QE के बराबर। देखो ओरिजिनल फॉर्मूला याद रखो फोर्स का, वो होता है Q into E vector. अब टेक्निकली स्पीकिंग बेटा चार्ज हमारा नेगेटिव है, ये इलेक्ट्रॉन नेगेटिवली चार्ज है, तो अगर इलेक्ट्रॉन नेगेटिव है, देखो इसकी जो फील्ड है आर डिस्टेंस पे, इस वायर की जो फील्ड है वो आउटवर्ड है, वायर की जो इलेक्ट्रिक फील्ड है वो आउटवर्ड है। लेकिन अगर तुम नेगेटिव चार्ज रखोगे तो फील्ड जो लगेगी, जो फोर्स लगेगी वो फील्ड के ऑपोजिट लगेगी, वही वाली स्टोरी यहाँ पे हो रही है। तो बेसिकली अगर मैं इसका मैग्नीट्यूड निकाल लूं फोर्स का, तो मैग्नीट्यूड निकल के आएगा एक तो Q, magnitude of the charge, magnitude हमारा E के बराबर है, माइनस का मतलब यहां पे बस फोर्स इनवर्ड होगी, इनटू इलेक्ट्रिक फील्ड, और इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू जो होगी vinay sir वो होगी हमारी 2K lambda by R. अब देखो ये आपके सामने फॉर्मूला भी यूज हो रहा है to find the force between a continuous body and a point charge. देखो यार मैं फिर आपको बात बता दूं, जो फॉर्मूला हमारा K Q1 Q2 by R square है फोर्स का, वो फॉर्मूला वैलिड तब होता है अगर दोनों चार्जेस हमारे पॉइंट चार्जेस हों। अब एक हमारा कंटिन्यूअस ऑब्जेक्ट है, दूसरा हमारा पॉइंट चार्ज है। कंटिन्यूअस ऑब्जेक्ट का पॉइंट चार्ज के साथ फील्ड आप निकाल ही तभी सकते हो अगर आपको बड़े ऑब्जेक्ट की वजह से वहां पे इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू पता हो, तो उससे ही आप वो फोर्स की वैल्यू क्रिएट कर सकते हो, नहीं तो आप नहीं क्रिएट कर पाओगे। तो ये है हमारा बेसिकली सबसे बड़ा benefit of understanding the concept of electric field, because electric field से ही एक बड़े ऑब्जेक्ट की वजह से किसी छोटे ऑब्जेक्ट पे फोर्स निकाली जा सकती है। तो यार ऐसे ये मैं बात बेटा लिखता हूं, अब आप जानते हो ये भी हमें क्वेश्चन के अंदर गिवन है कि ये जो इलेक्ट्रॉन है ये इसके आसपास एक सर्कुलर मोशन डिस्क्राइब कर रहा है, और अगर ये इलेक्ट्रॉन एक सर्कुलर मोशन है ना, मैंने थोड़ी सी डायग्राम अच्छा बनाई नहीं, दोबारा बनाते हैं। If this electron is describing a circular motion, If this electron is describing a circular motion, तो यार सीधी सी बात है, this force is providing you the centripetal force, तो it is E into 2k lambda by r, और ये हमारा mv square by r के बराबर है। This is equal to vinay sir mv square by r। तो ये जो भी फोर्स है ये सेंट्रीपिटल फोर्स का काम कर रही है, this is equal to mv square by r। आपको वेलोसिटी निकालनी है, बस सीधी सी बात है बेटा। This force is providing the centripetal force. और देखो देखो r का r से हैप्पी बर्थडे बेटा। और यहां पे अगर मैं आपसे वेलोसिटी की वैल्यू निकालूं तो वेलोसिटी की वैल्यू देखो आपके सामने है 2ke lambda by m, 2ke lambda by m, इस सारे का अंडर रूट, इस सारे का vinay sir अंडर रूट। तो this is the value of the velocity. तो मुझे लगता है हमें k की वैल्यू भी गिवन है। देखो k आपका 9 into 10 की पावर 9, E होता है charge on electron, E M होता है mass of electron, mass 9.1 10 की पावर -31, सारा डेटा गिवन है। लैम्डा की वैल्यू भी आपको गिवन है, मैं लिख देता हूं lambda is given to me 2 into 10 raised to power -8 coulomb per metre. तो सारी वैल्यूज को बेटा आपको पुट करना है, पुट करके आपको सिंपली मक्खन मलाई की तरह अपना आंसर निकाल लेना है। ठीक है, very easy peasy lemon squeezy, direct question है बेटा आपका, सॉल्व हो जाएगा, आप सॉल्व करिए, सॉल्व करके आपका आंसर 8 निकल आएगा, है ना। तो ये सीधे क्वेश्चन आते हैं, बस आपको फॉर्मूले पता होने चाहिए बच्चों। ऐसे बेटा बहुत सारे फॉर्मूले अब आपके सामने आने वाले हैं, तैयार हो जाइए। हमारी एक बेटा यूनिफॉर्मली चार्ज रिंग है, है ना, एक यूनिफॉर्मली चार्ज रिंग है। और अगर हमें देखो एक और बात बताऊं, अगर आपको बेसिकली इस रिंग के सेंटर पे यूनिफॉर्मली चार्ज रिंग का मतलब समझ रहे हो, यूनिफॉर्मली चार्ज का मतलब चार्ज हर जगह बराबर डिस्ट्रीब्यूटेड है, ठीक है। तो अगर हमें इस रिंग के सेंटर पे इलेक्ट्रिक फील्ड निकालनी है तो बेटा फॉर्मूला याद रखना है, इस रिंग के सेंटर पे जो इलेक्ट्रिक फील्ड होती है उसकी वैल्यू जो होती है vinay sir वो जीरो होती है, that is equal to 0। अब कैसे जीरो है, ध्यान से सुनो जरा, बहुत सीधी सी बात है, कैसे जीरो है यार। ये हमारा रिंग है, ये उसका सेंटर है, है ना, ये vinay sir क्या है, उसका सेंटर है। तो अगर मैं एक एलिमेंट ऊपर ले लूं, एक एलिमेंट ऊपर ले लूं, तो उस एलिमेंट का इलेक्ट्रिक फील्ड बेटा नीचे आएगा, यस vinay sir. ऐसे ही एक एलिमेंट अगर मैं नीचे कट कर लूं, है ना, एक dq point charge ले लो dq, अगर उसका इलेक्ट्रिक फील्ड देखूं तो बेटा उसका जो आएगा वो ऊपर आएगा। ऐसे सिमेट्रिकली अगर इधर से ले लो तो उसका राइट आएगा, इधर से ले लो तो उसका फील्ड जो आएगा वो लेफ्ट आएगा, इधर से ले लो बेटा उसका जो आएगा वो ऐसे आएगा, सामने अगर मैं ले लूं तो उसका इधर आएगा। तो अगर आप टेक्निकली देखो, कहीं से भी अगर आप देखो, ये इससे कट जाएगा, ये इससे कट जाएगा, ये इससे कट जाएगा, नेट इलेक्ट्रिक फील्ड जो हमें सेंटर पे मिलेगी एक यूनिफॉर्मली चार्ज रिंग के, वो हमें जीरो मिलेगी। तो electric field will be zero at totally uniformly charge ring बच्चों, ठीक है जी। इसी के साथ बच्चों अगर मान लो सेमी रिंग है, अगर हमारे पास सेमी रिंग है और सेमी रिंग के सेंटर पे मुझे इलेक्ट्रिक फील्ड निकालनी है, मतलब सिर्फ आधी रिंग ली मैंने। अब ये जो सेमी रिंग है इसके ऊपर मैं दो टर्म्स डिफाइन करता हूं, एक इस रिंग का रेडियस, जो भी इसका रेडियस है, और एक इसकी लीनियर चार्ज डेंसिटी, है ना, लैम्डा। अब लैम्डा अगेन मैं यहां पे बता देता हूं what is lambda here. Lambda is my Lambda is my linear charge density. इसको हम लीनियर चार्ज डेंसिटी की टर्म में डिफाइन करते हैं। Basically total charge by total length. Total charge अगर मान लो क्यू है, टोटल लेंथ इसकी पाई आर है, समझ रहे हो, टोटल चार्ज को टोटल लेंथ से डिवाइड कर दो तो बेसिकली तुम्हें मिल जाएगा चार्ज पर यूनिट लेंथ। मतलब अगर लैम्डा की वैल्यू 2 तो इसका मतलब 1 मीटर की लेंथ अगर इसके ऊपर मैं ले लूं तो उसके ऊपर मुझे चार्ज जो मिलेगा वो 2 कूलम मिलेगा। अगर लैम्डा की वैल्यू 3 तो इसका मतलब 1 मीटर की लेंथ अगर ले लूं, यहां से 1 मीटर ले लूं, यहां से 1 मीटर ले लूं, यहां से 1 मीटर ले लूं, मेरी बात समझ रहे हो बच्चों? ये छोटी छोटी बातें हैं लेकिन इंटरेस्टिंग है। तो अगर मैं यहां से 1 मीटर की लेंथ ले लूं, 3 इससे तोड़ देता हूं, मान लो ये ले लिया, ये भी 1 मीटर है, ये भी 1 मीटर है, मेरी बात समझ रहे हो मेरे बच्चों, ये भी 1 मीटर है। तो अगर हमारे पास लैम्डा की वैल्यू है 3 कूलम पर मीटर, तो इसका अर्थ ये हुआ कि इस 1 मीटर की लेंथ पे जो चार्ज आएगा वो vinay sir 3 कूलम आएगा, इस 1 मीटर की लेंथ पे चार्ज भी 3 कूलम आएगा, इस 1 मीटर की लेंथ पे भी जो चार्ज आएगा वो 3 कूलम आएगा। तो मतलब हर 1 मीटर की लेंथ पे जो चार्ज हमें मिलेगा वो हमें 3 कूलम मिलेगा। तो सेम मैं वही स्टोरी यहां पे आपको बता रहा हूं, हम टर्म जो डिफाइन करेंगे वो लैम्डा करेंगे। तो एक सेमी रिंग का लीनियर चार्ज डेंसिटी, मतलब 1 मीटर की लेंथ पे जो हमें चार्ज मिलेगा वो लैम्डा मिलेगा, और रेडियस अगर उसका आर है तो इस पॉइंट पे जो इलेक्ट्रिक फील्ड होगी बच्चों याद रखिएगा, आपको फील भी आती होगी। अब नीचे वाली हट गई तो नेट इलेक्ट्रिक फील्ड ऊपर से जो भी आएगी वो डाउनवर्ड आएगी, तो उसकी जो वैल्यू होगी इलेक्ट्रिक फील्ड की, उसका फॉर्मूला याद रखना है बच्चों, उसकी वैल्यू होती है 2k lambda by are. कितनी है vinay sir? 2k lambda by r. आप देख सकते हो बेटा ये एग्जैक्टली मैच करती है हमारी वायर की वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड। तो वायर, इनफाइनाइट वायर की जो इलेक्ट्रिक फील्ड होती है वो होती है 2k lambda by r. Same ऐसे ही बच्चों सेमी रिंग की जो इलेक्ट्रिक फील्ड होती है, सेमी रिंग की जो इलेक्ट्रिक फील्ड होती है that is also vinay sir 2k lambda by r. और ऐसे ही बेटा अगर मैं क्वार्टर रिंग ले लूं, linear charge density lambda, radius हमारा आर, तो इस क्वार्टर रिंग के इस सेंटर पे जो इलेक्ट्रिक फील्ड होगी, ध्यान से सुनना बेटा, वो इलेक्ट्रिक फील्ड आप फील कर पा रहे होगे वैसे एंगल पे जा रही होगी। बेसिकली उसके दो कंपोनेंट होंगे, एक होगा हॉरिजॉन्टल एक होगा वर्टिकल। तो एक डाउनवर्ड कंपोनेंट आएगा, एक डाउनवर्ड कंपोनेंट आएगा और एक हमारा हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट आएगा। I hope आप समझ पा रहे हो, है ना। तो इसकी वजह से, क्वार्टर रिंग की वजह से जो फील्ड आएगी वो इधर को आएगी, तो एक हॉरिजॉन्टल एक वर्टिकल, और ये कंपोनेंट भी हमारा होगा के लैम्डा बाय are और ये भी होगा हमारा के लैम्डा बाय are. अगर आप आइडियली देखो नेट इलेक्ट्रिक फील्ड जो होगी इस क्वार्टर रिंग की वजह से वो होगी √2 k lambda by r. Basically अगर बराबर वेक्टर्स हमारे 90 डिग्री पे हो जाएं तो रिजल्टेंट जो होता है वो √2 होता है, तो नेट वैल्यू जाएगी √2 k lambda by r. और ऐसे बच्चों अगर हम आर्क ले लें, एक आर्क ले लें, this is an arc, एक आर्क ले लो जो हमारा थीटा एंगल बना रही है, थीटा एंगल बना रही है, तो इलेक्ट्रिक फील्ड की जो वैल्यू होगी ई, उसका फॉर्मूला आपके सामने है 2k lambda by r into sine theta by 2। Very very important. मान लो अगर 60 डिग्री की हमें आर्क दे दी जाए क्वार्टर की बजाय, है ना, अगर आपको कोई और 120 डिग्री की आर्क दे दी जाए तो फॉर्मूला याद रखिए k lambda by r into vinay sir sine theta by 2।
2k lambda, sorry 2k lambda by r, है ना। एग्जाम्पल के तौर पे अगर मैं यहां पे देखूं तो आप देख सकते हो थीटा कितना है, यहां पे जो थीटा की वैल्यू है वो कितनी है, 180 डिग्री, that is pi. और यहाँ पे थीटा की वैल्यू कितनी है, अगर आप देखो यहाँ पे थीटा की वैल्यू जो है वो हमारी पाई बाय 2 है। तो एक सेकंड के लिए अगर मैं मान लो पाई वाली वैल्यू पुट करूं तो मेरा ये आंसर क्रिएट होना चाहिए। तो थीटा को अगर यहाँ पे हम पाई पुट करें, थीटा को अगर हम यहाँ पे बेटा पाई पुट करें, थीटा को पाई पुट करो तो साइन पाई बाय 2 हो गया हमारा 1, तो 2k lambda by are, तो वही फॉर्मूला बन गया 2k lambda by are, ठीक है, एग्जैक्टली वही बन गया। और ऐसे आप अपना 90 के लिए भी वेरीफाई कर सकते हो, लेकिन ये याद रखो फॉर्मूला पेपर में डायरेक्ट आपके आ जाता है। अब ऐसे ही मेरे प्यारे प्यारे बच्चों, अगर हमें एक रिंग के देखो सेंटर पे इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो है, अभी हमने निकाला electric field at the centre of ring, at the centre of ring is zero. लेकिन अगर हमें उसके एक्सिस पे जाना है, हमें एक्सिस पे जाना है, तो क्या इलेक्ट्रिक फील्ड निकाल पाएंगे? तो देखो एक हमारी बेटा ये रिंग है, ठीक है जी, इस रिंग पे टोटल चार्ज क्यू है, ध्यान से सुनना, इस रिंग पे टोटल चार्ज क्यू है, इस रिंग का रेडियस are है। तो अगर तो तुम्हें इस रिंग का लैम्डा निकालना पड़ गया, तो मैंने आपको बताया लैम्डा होता है total charge by total length, तो total charge Q upon total length जो होगी वो होगी हमारी 2 पाई are circumference, और यूनिट्स होंगे अगेन हमारा कूलम, ऊपर लेंथ, ऊपर चार्ज है, नीचे लेंथ है पर मीटर। तो एक कंप्लीट रिंग का अगेन अगर लैम्डा ना गिवन हो, है ना, तो आप निकाल सकते हो total charge by total length से करके, प्रोवाइडेड वो यूनिफॉर्मली चार्ज हमारा डिस्ट्रीब्यूटेड हो। तो इस पूरी रिंग पे, है ना, अगर रिंग की वजह से सेंटर पे इलेक्ट्रिक फील्ड अगर निकाली जाए तो उसकी वैल्यू होती है जीरो। अब ऐसे ही बेटा अगर मैं सेंटर से थोड़ा सा बाहर आ जाऊं, 3D में अगर आप समझ पा रहे हो, अगर मैं इस रिंग के सोच रहे हो मेरे बच्चों, यहां पे देखिए आप, इस रिंग के एक्सिस पे आ जाऊं, सेंटर से एक्स डिस्टेंस पे अगर आ जाऊं यहां पे, है ना, सेंटर से एक्स डिस्टेंस अगर बाहर आ जाऊं और तुमसे अगर मैं यहां पूछूं भैया इलेक्ट्रिक फील्ड कितनी है, तो बेटा यहां पे इलेक्ट्रिक फील्ड की जो वैल्यू होगी, इलेक्ट्रिक फील्ड की जो वैल्यू होगी, इलेक्ट्रिक फील्ड की जो वैल्यू होगी, आओ मेरे बच्चों प्यारा प्यारा सा मैंने यहाँ पे एरो बना दिया, इस इलेक्ट्रिक फील्ड की जो वैल्यू होगी उसका फॉर्मूला बेटा याद रखो, ये होता है K, it is basically K Q X upon x square plus r square raise to power 3/2। Simple सा बेटा एक रूल याद रखना है, ठीक है, फॉर्मूला ये याद ही करना है बच्चों अपने को, के क्यू एक्स, जैसे मैंने आपको पहले फॉर्मूले बताए हैं सेम आप इसे भी याद कर सकते हो। डिराइव करना चाहो तो ये डिराइव भी हो जाता है, कोई मुश्किल काम नहीं है। आप चाहते हो तो मैं अभी आपको करके भी दिखा देता हूं, लेकिन at the end of the day ये रिजल्ट ही याद रखना है। क्या है, K Q x upon x square plus r square raise to power बच्चों 3/2, ठीक है जी। तो x distance पे जो हमारी इलेक्ट्रिक फील्ड होती है वो इसके बराबर होती है। अब आप यहां से देखो, अगर बेटा मैं x को जीरो पुट करूं, अगर मैं x को जीरो पुट करूं तो इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू जीरो आ रही है, ठीक है, इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू जीरो आ रही है, है ना। और ऐसे ही बेटा अगर मैं आपसे पूछूं कि x हमारा इनफाइनाइट है, इसको आप ऐसे सोच के देख लो, अगर मैं यहां पे x को जीरो पुट करूं तो ये आ रही है। अगर मान लो x हमारा बहुत बड़ा है, x is very very, यहाँ पे एक केस लेते हैं, अगर x हमारा r के कंपैरिजन में, तुम बहुत दूर चले गए, बहुत दूर चले गए, x अगर r से हमारा बेटा बहुत दूर चला गया है ना, r से बहुत बड़ा हो गया, मतलब हम बहुत दूर चले गए, तो आप देखो ये फॉर्मूला किस में कन्वर्ट होता है, KQ bye बच्चों x square. आप समझ पा रहे हो? अगर x हमारा बहुत बड़ा हो गया r के कंपैरिजन में, तो ये सिर्फ r को छोड़ दो, r को जीरो कर लो, तो x square की पावर 3/2, तो x cube बनेगा और ऊपर भी x है, x upon x cube जो है वो x square बनेगा, तो आंसर आएगा k q by x square. और ये फॉर्मूला किसका होता है, ये फॉर्मूला किसका होता है, ये होता है पॉइंट चार्ज का फॉर्मूला। मतलब अगर मैं बहुत दूर चला जाऊं तो ये जो रिंग है ये पॉइंट चार्ज की तरह बिहेव करेगी, it acts like a very very small charge, which is very very logical. तुम बहुत दूर चले गए, वो रिंग एक तुम्हारे लिए बिंदु ही है। अब बात आती है vinay sir, है ना, यहां पे कि ये फॉर्मूला निकला कैसे। तो देखो यार, बड़ी सिंपल सी भाषा में मैं अगर आपको यहाँ पे एक्सप्लेन करता हूं इसको, जरा बेटा ऐसे 3D में सोचना, जरा ध्यान से सोचना। ये हमारी एक रिंग है, ठीक है ना, ये एक रिंग है। मुझे इस रिंग से, ये थोड़ा 3D में बना रहा हूं, मतलब ये डॉटेड का मतलब ये बैक साइड पे है, ये वाला पार्ट फ्रंट है। मुझे इस रिंग से इसके सेंटर से x distance पे इस पॉइंट पे इलेक्ट्रिक फील्ड निकालनी है, है ना, यहाँ पे इलेक्ट्रिक फील्ड निकालनी है। तो कैसे निकलेगी देखो, सोच के देखो। मैं अगर यहाँ पे एक मान लो पॉइंट चार्ज कट करता हूं dq, एक पॉइंट चार्ज कट करता हूं dq, तो इंटीग्रेशन से निकालोगे ना। इस dq का जो इलेक्ट्रिक फील्ड होगा इस पॉइंट पे वो होगा हमारा इस डायरेक्शन में, और उसकी वैल्यू होगी dE। अगर मैं तुमसे पूछूं dE की वैल्यू कितनी होगी तो तुम्हारा आंसर होगा vinay sir KQ upon इस डिस्टेंस का स्क्वायर। तो बेटा देखो बहुत लॉजिकल बात है, ये हमारा जो रेडियस है वो हमारा कैपिटल आर है, और ये वाला जो हमारा बेटा डिस्टेंस हुआ, ये वाला जो डिस्टेंस हुआ ये हुआ हमारा under root of r square plus x square. तो अगर मैं इस dq charge का यहाँ पे फील्ड निकालूं तो वो होगा रेडियली आउटवर्ड, तो उसकी वैल्यू होगी k dq by distance का square which is vinay sir r square plus x square. लिख सकते हैं ऐसे, लिख ही सकते हैं ना, और बल्ले बल्ले कर दो, लिख सकते हैं ना, कोई मुश्किल वाला काम तो नहीं है। K Q, K of d Q, sorry not Q, K of d Q, charge हमारा dq है, चार्ज हमारा vinay sir dq है, तो k dq upon vinay sir distance का स्क्वायर, तो रूट का स्क्वायर करोगे तो रूट खत्म हो जाएगा। ऐसे ही मेरे बच्चों, बिल्कुल शाबाश शाबाश, बिल्कुल सही बात है। ऐसे ही अगर बेटा मैं इस पॉइंट चार्ज के बिल्कुल ऑपोजिट एक पॉइंट चार्ज कट करूं, तो वो भी अगर dq magnitude का हो तो उसकी भी अगर बेटा इलेक्ट्रिक फील्ड निकाली जाए तो वो भी सेम ही निकलेगी मैग्नीट्यूड में dE।
यस vinay sir, बात आपकी बिल्कुल सही है, है ना, सेम ही होगी, है ना, रेडियली आउटवर्ड। और अगर मैं यहां पे बेटा थोड़ी सी और अकल लगाऊं, if I take this angle as theta, ये एंगल अगर मेरा थीटा है तो ये एंगल भी थीटा होगा, है ना, वर्टिकली ऑपोजिट एंगल, और सिमेट्री जैसे ऊपर वैसे नीचे, ये एंगल थीटा तो ये एंगल भी थीटा होगा। तो इस डीई के अगर हम बेटा कंपोनेंट्स ले लें, इस डीई के अगर हम बेटा कंपोनेंट ले लें, तो इस डीई का जो हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट आएगा वो आएगा डीई कॉस थीटा, और वर्टिकल जो आएगा वो आएगा vinay sir कितना, डीई साइन थीटा। आप देख सकते हो इस डीई को तोड़ा, एक्स डायरेक्शन में एंगल थीटा तो इधर आएगा कॉस थीटा और इधर वर्टिकल आ जाएगा डीई साइन थीटा। ऐसे नीचे वाला तोड़ लो, इस डायरेक्शन में जो हमारा कंपोनेंट आएगा, इस डायरेक्शन में जो हमारा कंपोनेंट आएगा वो आएगा डीई कॉस थीटा, और इसके नीचे जो आएगा वो आएगा हमारा डीई साइन थीटा। तो आप बेटा देख सकते हो ये जो डीई साइन थीटा है, डीई साइन थीटा से कट गया, तो हमें जो नेट इलेक्ट्रिक फील्ड मिलेगी, हमें जो नेट इलेक्ट्रिक फील्ड मिलेगी उसकी वैल्यू कितनी होगी, जल्दी बताओ। जो नेट इलेक्ट्रिक फील्ड है उसकी वैल्यू कितनी होगी, 2 dE cos theta. Net electric field जो होगी इस पूरी रिंग की वजह से 2 dE cos theta. ये मत सोचना, अगर मैं दो टुकड़े लेता हूं तो दो का रिजल्टेंट 2 dE cos theta है। अगर मैं यहां पे 2 dE cos theta लिख दूं तो इसका मतलब हुआ कि मैंने दो टुकड़ों का रिजल्टेंट लिया है। क्या दो का लेना है? नहीं, हमें vinay sir पूरी रिंग का लेना है। तो दो टुकड़ों का 2 dE cos theta. अगर ये चार टुकड़े होते, एक इधर लेता एक इधर लेता, तो सोच के देखो उनके अगेन ऐसे 3D में अगर देखो एंगल्स कॉस थीटा वाले बाहर जाते हैं, तो अगर आप उनके जो कंपोनेंट्स होते हैं वो बाहर जाते हैं उनके, बेसिकली अगर आप 3D में देखो ये एक कोन का गुच्छा बनेगा, उन सबके कॉस थीटा कंपोनेंट हमारे ऐड होंगे। तो अगर आप सोचो दो कंपोनेंट का है 2 dE cos theta, चार का होता 4 dE cos theta, छह का होता 6 dE cos theta. और अगर पूरी रिंग का हमने लेना है तो बेसिकली इस पूरी रिंग के अगर आप देखो यहां पे जितने भी कंपोनेंट्स आएंगे वो ऐसे कोन में गुच्छे की तरह जाएंगे, उन सब का जो कॉस थीटा कंपोनेंट है वो एक्सिस के अलोंग होगा। तो नेट फील्ड जो होगी वो होगी डी कॉस थीटा का इंटीग्रेशन। और यहां से बच्चों बिल्कुल हमारी लाइफ पूरी सेट है, आप इसे इंटीग्रेट करें, मैं आपके लिए कर देता हूं। ये बस एक प्यारी सी इंटीग्रेशन है। तो देखो बेटा हमारा डीई की वैल्यू रख दो, k dq upon x square plus r square, ये आ जाएगा हमारा डीई इंटू कॉस थीटा। इस फिगर में कॉस थीटा की वैल्यू निकालो, थीटा का ऑपोजिट हो गया परपेंडिकुलर, तो बेस हो गया हमारा x, तो x upon ये value which is x square plus r square raise to power 3/2, sorry की पावर अंडर 1/2, नेट 3/2 बन जाएगी। तो आप बेटा जरा अकल से सोचो, ये सारी इंटीग्रेशन लिखी जा सकती है k x के बाहर आ गया, इस इंटीग्रेशन में x भी कांस्टेंट है। आप एक पॉइंट पे फील्ड निकाल रहे हो, आप चाहे इंटीग्रेट करो वो पॉइंट वहीं खड़ा है, तो एक्सिस से जो डिस्टेंस है वो फिक्स है। आप किसी एक पॉइंट पे निकाल रहे हो ना, तो एक्सिस से डिस्टेंस हमारा फिक्स हो गया। हर एक्स वेरिएबल नहीं होता, कल लगानी है, ठीक है जी। तो एक्चुअली में एक्स भी हमारा फिक्स है, तो के कांस्टेंट एक्स कांस्टेंट ये इंटीग्रेशन से बाहर आ गया। अच्छा सोचो, अगर एक्स कांस्टेंट है और आर भी कांस्टेंट है, आर है रेडियस, तो दोनों का ये जो सम है ये भी एक्स स्क्वायर, ये भी कांस्टेंट ही होगा। तो बेसिकली ये नेट पावर जो बनी वो बनी x square plus r square raise to power 3/2। मेरी बात समझ रहे हो? यहाँ पे पावर 1 है, यहाँ पावर 1/2 है, तो टोटल पावर 3/2। तो मैं तुम्हें कह रहा हूँ एक्स भी कांस्टेंट है, आर भी कांस्टेंट है, तो दोनों का ये स्क्वायर का सम भी कांस्टेंट हुआ, तो ये भी इंटीग्रेशन से बाहर आ गया। अंदर सिर्फ हमारा इंटीग्रेशन ऑफ dq बचा, अंदर सिर्फ हमारा integration of vinay sir dq बचा। मेरी बात समझ रहे हो? तो k is constant, x is constant, ये सारा कांस्टेंट, dq सिर्फ इंटीग्रेशन के अंदर बचा। अब बेटा देखो dq है छोटा चार्ज, dq है vinay sir छोटा चार्ज, और पूरी रिंग पे अगर dq जोड़ दोगे, पूरी रिंग पे dq जोड़ दोगे तो ये टोटल चार्ज बन जाएगा। टोटल चार्ज बन जाएगा तो फॉर्मूला बन जाएगा k q x upon, ये बन जाएगा k q x upon x square plus r square raise to power 3/2। बल्ले बल्ले कर दो अगर बेटा इस बात से आप सहमत हो। ये सारा मैंने अगर यहां पे इंटीग्रेट किया तो मैं यहां लिख देता हूं net electric field comes out to be k q x upon x square plus r square vinay sir raise to power 3/2। ये हमारी एक इलेक्ट्रिक फील्ड निकलती है रिंग के एक्सिस पे। बेटा जैसे मैंने इंटीग्रेशन यहाँ पे की, ऐसे आप सब जगह इंटीग्रेशन कर सकते हो, लेकिन अगेन हमें ऐसे डेरिवेशंस की अपने कॉन्फिडेंस के लिए जरूरत पड़ती है, जरूर इसे करें, लेकिन at the end of the day numerical solving जो है, इसका जो फाइनल फॉर्मूला है वे बेटा याद होना हमारा बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। और साथ ही साथ बच्चों इससे पहले मैं आगे बढ़ूं, आपको यहाँ पे इसका ग्राफ बनाना भी इंपॉर्टेंट है। मैं आपको ग्राफ बनाना भी दिखा देता हूं, ठीक है। आप इसे ऐसे सोचिए, अगर मुझे इलेक्ट्रिक फील्ड का यहाँ पे ग्राफ बनाने को दे दिया जाए, ठीक है ना, मैं इस स्पेस को यूज करता हूं, this part is fully occupied, तो मैं यहाँ पे यूज करता हूं इसे, let me use it here only. तो अगर इलेक्ट्रिक फील्ड का स्क्रीन पे देखिए बच्चों, इलेक्ट्रिक फील्ड का x के साथ अगर मैं ग्राफ बनाऊं, मैं यहां पे बेटा बना रहा हूं ये छोटा सा ग्राफ, बड़ा इंपॉर्टेंट है लेकिन, तो ग्राफ बेटा कुछ देखने में ऐसा दिखता है कि electric field x equal to 0 पे भी जीरो है, x equal to 0 पे भी जीरो है। X को जब बहुत ज्यादा कर दोगे तो पॉइंट चार्ज होगा, और x को अगर इनफाइनाइट पुट कर दो इलेक्ट्रिक फील्ड फिर जीरो है, तो यहां भी जीरो, इंफिनिटी पे भी जीरो, बीच में कोई एक ऐसी वैल्यू निकलती है जहां पे इलेक्ट्रिक फील्ड मैक्सिमम है, और ये इंफॉर्मेशन भी बेटा इंपॉर्टेंट है, x equal to r by √2, ये वो लोकेशन है, ये वो लोकेशन है जहां पे इलेक्ट्रिक फील्ड की मैक्सिमम वैल्यू हमें मिलेगी। देखो सेंटर पे भी जीरो, रिंग के सेंटर पे भी जीरो, इंफिनिटी पे चल जाओ वहां भी जीरो, तो सेंटर से r by √2 distance पे इलेक्ट्रिक फील्ड का मैक्सिमम आता है। आप पूछो सर कैसे निकला? बेटा बहुत सिंपल है, ये इलेक्ट्रिक फील्ड का फंक्शन है, इस फंक्शन का डिफरेंशिएशन करके हमें जीरो करना है। मैक्सिमा कैसे निकालते हैं? ऊपर भी x है नीचे भी x है, तो d into n dash minus n into d dash upon d square derivative लेके जीरो करो तो x की वैल्यू r by √2 पे तुम्हें, ये भी एक रिजल्ट याद रख लो, इंपॉर्टेंट है, आपको इलेक्ट्रिक फील्ड का मैक्सिमम मिलता है। मैं रिंग के ऊपर बेटा जो सबसे फेमस क्वेश्चन है आपके सामने रखता हूं, क्वेश्चन देखो आपको आनंद आ जाएगा बेटा। देखो एक हमारी रिंग है, चार्ज क्यू है, रेडियस are है, ध्यान से सुनना, बहुत प्यारा क्वेश्चन है। एक पूरी रिंग है, इस रिंग पे टोटल चार्ज क्यू है और रेडियस इसका आर है। इस रिंग पे टोटल चार्ज क्यू है और इसका vinay sir जो रेडियस है वो हमारा आर है। हमने इस रिंग पे एक negative charge minus Q naught, minus Q naught एक नेगेटिव चार्ज हमने रख दिया सेंटर से एक्स डिस्टेंस पे, सेंटर से vinay sir देख रहे हो है ना, सेंटर से एक्स डिस्टेंस पे, एक्स डिस्टेंस पे। अब देखो ये जो पॉजिटिव चार्ज की रिंग है ये अपनी इलेक्ट्रिक फील्ड आउटवर्ड फेंकेगी एक्सिस पे, लेकिन फोर्स इनवर्ड लगेगी। क्यों? अगर इस रिंग की फील्ड ऊपर की तरफ है, नेगेटिव चार्ज है, तो फोर्स इनवर्ड होगी फील्ड के ऑपोजिट, और उस फोर्स का अगर मैं मैग्नीट्यूड निकालूं तो वो मैग्नीट्यूड होगा बेटा हमारा QE, और आप जानते हो बेटा Q यहां पे नेगेटिव है, Q यहां पे नेगेटिव है, बेसिकली Q not E। इसकी जो इलेक्ट्रिक फील्ड होगी, I hope आप समझ पा रहे हो बच्चों, इस पॉजिटिव रिंग की जो इलेक्ट्रिक फील्ड होगी वो ऊपर की तरफ होगी, चार्ज नेगेटिव है, चार्ज नेगेटिव है। देखो फॉर्मूला जो होता है वो होता है F का Q into E, और अगर मैं आपको कई बार ये बात बता चुका हूं, अगर यार हमारा Q negative है, अगर हमारा ये वाला पार्ट अगर नेगेटिव हुआ, Q negative हुआ, तो मैग्नीट्यूड तो Q ही रहेगा, लेकिन सोचो अगर ये नेगेटिव हुआ तो फोर्स फील्ड के ऑपोजिट, तो फील्ड ऊपर तो फोर्स जो लगेगी वो इनवर्ड लगेगी। और अगर इस फोर्स की तुम वैल्यू निकालना चाहो तो कितनी आएगी vinay sir? Q naught into E, और E की value K Q X upon X square plus R square, K Q X upon X square plus R square raise to power 3/2। क्या बच्चों आप इस बात से सहमत हैं? जल्दी बताओ, क्या आप इस बात से सहमत हैं?
आएगी कि नहीं आएगी? 100% आएगी ना? यस सर, हाँ। तो फोर्स होगी QE और E की वैल्यू vinay sir K Q X upon X square plus R square raise to power 3/2। और यहां से बच्चों असली चीज स्टार्ट हो रही है। देखो ये हमारा हो गया रेडियस, ये हो गया vinay sir हमारा रेडियस, और हमें ये कह दिया जाए कि अगर हमने इस Q not को मान लो, है ना, it is placed at the centre of the ring. Question जरा ध्यान से सुनना, ये Q not जो था ना, माइनस Q not, ये माइनस Q not पहले यहां पे था, तो अगर ये यहां पे था सेंटर पे, रिंग के सेंटर पे, तो रिंग के सेंटर पे फोर्स जीरो होती है because field zero होती है। तो इस माइनस Q not पे फोर्स जीरो लग रही थी because field zero थी। हमने कहा कि इस माइनस Q not को थोड़ा सा ऊपर लेके गए और रिलीज किया, तो देखो रिंग पॉजिटिवली चार्ज है, चार्ज हमारा नेगेटिव है, तो रिंग उसे अट्रैक्ट करेगी और अगेन ये इस रिंग के अबाउट, इसके सेंटर के अबाउट SHM कर सकता है। और हमें उसका टाइम पीरियड निकालना है। सवाल देख रहे हो, find the time period of its small oscillations. बड़ा ही प्यारा क्वेश्चन है। तो देखो जब भी हमारे सामने SHM का क्वेश्चन आता है तो हम सबसे पहला काम क्या करते हैं? पहला तो एक ऐसा पॉइंट होना चाहिए जिसके अबाउट नेट फोर्स जीरो हो, वो हो गया हमारा सेंटर। इस पॉइंट को मीन पोजीशन कहते हैं। अगला स्टेप हमारा क्या होता है, हम उस मीन पोजीशन से चार्ज को थोड़ा सा डिस्प्लेस करते हैं। अगर हमारे डिस्प्लेस करने से, ध्यान से सुनिएगा, हमारे डिस्प्लेस करने से अगर वो चार्ज पे फोर्स लगे और वो वापस आए और वो फोर्स अगर x के ही प्रोपोर्शनल हो जाए तो पक्की बात है SHM होगा ही होगा। तो सिंपली बच्चों अगर मैं तुम्हारे सामने यहां पे उस फोर्स की वैल्यू निकालूं और यहां पे मैं कंडीशन लिख दूं कि x हमारा बहुत छोटा है r के कंपैरिजन में, तो ये जो डिनोमिनेटर में हमारा XR है r के कंपैरिजन में इसे अगर हम इग्नोर कर दें तो ये जो फोर्स है ये बन जाएगी K Q Q naught, और इसको अगर मैं इग्नोर कर दूं by r cube into x, by r cube into vinay sir x, तो K Q Q naught upon r square की पावर 3/2, तो नीचे आ गया हमारा are cube into x. तो ये जो फोर्स है ये है समथिंग इंटू एक्स, तो पक्की बात है बेटा हमारा SHM होगा ही होगा। और अगर मैं तुमसे इसका टाइम पीरियड की वैल्यू पूछूं तो टाइम पीरियड की वैल्यू आएगी 2 pi under the root m by k, और k कौन होता है जो x के साथ बच जाए, which is further K Q Q naught, K Q Q naught by r cube, by r cube. ये हमारा टाइम पीरियड ऑफ SHM निकल आएगा। तो as simple as that, the life is fully sorted बच्चों। करेक्ट बात, करेक्ट बात, डन डन। तो ये सारी हमारी बेटा स्टोरी थी, बड़ी ही प्यारी सी, I hope आपको समझ में आई है। तो बड़े ही अच्छे अच्छे क्वेश्चन SHM के पेपर में सीधा आपसे निकलवाए जाते हैं बच्चों।
अब बच्चों ध्यान से सुनना, जैसे आपने इलेक्ट्रिक फील्ड का फॉर्मूला रिंग की वजह से देखा और हमने ड्राइव भी किया, ऐसे ही बेटा अब हमारे कुछ फॉर्मूले हम देखने वाले हैं हॉलो स्फीयर के और सॉलिड स्फीयर के। एंड बिलीव मी बच्चों, ये दोनों बहुत इंपॉर्टेंट है। मैं लिख देता हूं यहां पे, very very important, very very important. तो बेटा मेरे पास एक हॉलो स्फीयर है, हॉलो स्फीयर पे चार्ज क्यू है, रेडियस are है, मतलब ये अंदर से खाली है, जो भी चार्ज है वो इसके सरफेस पे है, जो भी चार्ज है क्यू वो इसके vinay sir कहां पे है, वो इसके सारे के सारा सरफेस पे, अंदर हमारा खाली है, यूनिफॉर्मली चार्ज है। तो एक हॉलो स्फीयर है, इसकी वजह से हमें इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू निकालनी है। अंदर से खाली है, सारा चार्ज इसके सरफेस पे पड़ा हुआ है। तो तीन पॉइंट्स बेटा होंगे, एक बाहर, एक सरफेस पे, एक इसके अंदर। तीन पॉइंट्स मैं तुम्हारे सामने ला रहा हूं, एक बाहर, एक सरफेस पे, एक इसके अंदर। जो पॉइंट बाहर है उससे डिस्टेंस सेंटर का are dash है, जो पॉइंट अंदर है उससे सेंटर का डिस्टेंस स्मॉल are है, और जो पॉइंट सरफेस पे है उसका डिस्टेंस कैपिटल आर है, रेडियस ऑफ the sphere. तो सीधी सी बात बेटा मैं आपको यहां बता रहा हूं, जो हमारा आउटसाइड पॉइंट है और जो हमारा सरफेस वाला पॉइंट है, ध्यान से सुनना, जो हमारा आउटसाइड पॉइंट है और जो हमारा सरफेस वाला पॉइंट है, इन दोनों पॉइंट्स के लिए hollow sphere always behaves like point charge. ऐसा लगता है कि ये सारा चार्ज इस स्फीयर के सेंटर पे कॉन्सेंट्रेटेड है, और इलेक्ट्रिक फील्ड की जो वैल्यू निकल के आती है वो आती है KQ by capital R square and KQ by R dash का स्क्वायर। मैं आपके सामने लिख रहा हूं KQ by capital R square and KQ by R dash का स्क्वायर। लॉजिकल बात है, आउटसाइड पॉइंट और सरफेस वाला जो पॉइंट है, अगर मैं उनको कंसिडर करूं तो ये हमारा जो हॉलो स्फीयर है ये पॉइंट चार्ज की तरह बिहेव करेगा। ऐसा लगेगा ये सारा चार्ज इसके सेंटर पे पड़ा हुआ है, तो are dash distance पे जो इलेक्ट्रिक फील्ड होगी वो होगी KQ by R dash square, surface पे जो होगी वो होगी KQ by are square. और इसी के साथ बच्चों ये बात याद रखना, ये आउटसाइड पॉइंट की है, इलेक्ट्रिक फील्ड अंदर वाले पॉइंट पे हमेशा हमारी जीरो होती है, और इसी पॉइंट को हम कहते हैं shell theorem. Very very important point. एक हॉलो स्फीयर के अंदर कभी इलेक्ट्रिक फील्ड नहीं होती अगर वो यूनिफॉर्मली चार्ज है, और अंदर electric field E inside is always zero. इसी प्रॉपर्टी का नाम शेल थ्योरम भी है। और इलेक्ट्रिक फील्ड का ग्राफ बड़ा इंपॉर्टेंट है बेटा, याद रखना कि इलेक्ट्रिक फील्ड अंदर हमारी, यहां पे हमारा कैपिटल आर है, है ना, यहां पे हम कैपिटल आर पे खड़े हैं, अंदर हमारी इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो आप देख सकते हो, और बाहर जो फील्ड है वो हमारी है proportional to 1 by R square. वो हमारी प्रोपोर्शनल है किसके, प्रोपोर्शनल टू 1 अपॉन are का स्क्वायर, और अंदर जो हमारी इलेक्ट्रिक फील्ड है EI, inside electric field is always equal to zero. फटाफट बताओ चैट बॉक्स में, ये दिमाग में बातें जा रही हैं।
ये दिमाग में बातें जा रही हैं। हॉलो स्फीयर के आउटसाइड और सरफेस पे वो पॉइंट चार्ज है, ऐसा लगेगा सारा चार्ज सेंटर पे पड़ा है, KQ by R dash square, KQ by R square, और अंदर इलेक्ट्रिक फील्ड जो होगी वो हमारी जीरो होगी। डन डन, इसी को शेल थ्योरम कहते हैं। ऐसे ही बच्चों अगर मैं सॉलिड स्फीयर पे जाऊं तो सॉलिड स्फीयर का बिहेवियर, अब देखो सॉलिड स्फीयर जो होना चाहिए, पहले तो आपको क्लियर कर दूं, solid sphere is always non conducting. तो जब भी कभी आपके सामने एक ऐसा, ये समझ लो नॉन सॉलिड का मतलब उसका पूरा चार्ज अंदर बल्क में है, अंदर पूरा भरा पड़ा है, पूरे चार्ज से भरा पड़ा है, तो बल्क में चार्ज है। तो ये एक बात याद रखना, जब भी हमें कभी सॉलिड स्फीयर का चार्ज, सॉलिड स्फीयर का है ना, अगर हमें मतलब चार्ज वाला एक सॉलिड स्फीयर बनाना है तो वो हमेशा नॉन कंडक्टर मटेरियल का होना चाहिए, क्योंकि यार जो कंडक्टर्स होते हैं ना उन पे जो भी तुम चार्ज देते हो वो सरफेस पे आ जाता है। एक क्वेश्चन आया था jee mains में, और jee एडवांस का भी बड़ा फेमस और फेवरेट कैटेगरी ऑफ क्वेश्चन है। आपके सामने एक हॉलो स्फीयर था बच्चों, और आपसे पूछा गया था कि हॉलो स्फीयर की इलेक्ट्रिक फील्ड जो है वो हमारी बेसिकली एक अंदर जो है वो हमारी जीरो है। अब एक स्टेटमेंट में उन्होंने ये बात लिख दी कि एक हमारा सॉलिड स्फीयर है ऑफ मेटल, ध्यान से सुनना, I have a solid sphere of metal, और उसके अंदर इलेक्ट्रिक फील्ड पूछी थी। अब जब सॉलिड स्फीयर आ गया तो बच्चों को लगा सॉलिड स्फीयर वाला फॉर्मूला लगेगा, बट अगर हमने मेटल वर्ड ऐड कर दिया तो मतलब वो कंडक्टर है, metal is always a conductor. तो कंडक्टर चाहे सॉलिड हो लेकिन वो बिहेव हॉलो की तरह ही करेगा, क्योंकि कंडक्टर्स पे सारा का सारा जो चार्ज होता है वो उनके सरफेस पे आता है। कंडक्टर के अंदर इलेक्ट्रिक फील्ड हमेशा जीरो होती है, ये बात याद रखना, आगे आपको बताऊंगा अभी मैं। तो याद रखिए सॉलिड स्फीयर हमेशा एक नॉन कंडक्टिंग होना चाहिए। और वही बेटा तीन पॉइंट्स, एक आपका पॉइंट आएगा बाहर, एक आपका पॉइंट आएगा सरफेस पे, एक आएगा उसके अंदर। तो पहला पॉइंट तो मैं आपको क्लियर कर देता हूं जो आपको अपने दिमाग में रखना है कि चाहे हॉलो स्फीयर है चाहे सॉलिड स्फीयर है, आउटसाइड पॉइंट्स और सरफेस वाले पॉइंट्स के लिए it behaves like point charge. तो अगर मैं सेंटर से are dash distance में हूं, चाहे सेंटर से आर डिस्टेंस में हूं, अगर मुझे इन पे इलेक्ट्रिक फील्ड निकालनी है तो ये पूरा सॉलिड स्फीयर जो है एक पॉइंट चार्ज की तरह बिहेव करेगा। ऐसा लगेगा सारा चार्ज इसके सेंटर पे आ गया, तो यहां पे फील्ड की वैल्यू होगी KQ by are dash का स्क्वायर, और वहां पे जो वैल्यू होगी वो होगी KQ by are का स्क्वायर। तो आउटसाइड पॉइंट्स के लिए तो बहुत सिंपल सा बेटा रूल है। और हां, अगर मुझे अंदर वाले पॉइंट पे निकालनी है तो याद रखिए अंदर वाले पॉइंट पे जो इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू होती है वो होती है KQ by R cube into small r। मतलब सॉलिड स्फीयर के अंदर जो हमारी इलेक्ट्रिक फील्ड होती है, ये फॉर्मूला उसका बड़ा इंपॉर्टेंट है, ई इनसाइड वो होता है KQ by capital R cube into बच्चों स्मॉल are, है ना। और यहाँ पे बेटा कई बार हमें कैपिटल क्यू की बजाय रो की टर्म्स में वो वैल्यू पूछ लेते हैं, where rho is the volume charge density of solid sphere. Rho का मतलब है कितना चार्ज है ऑन यूनिट वॉल्यूम। जैसे वायर के केस में लैम्डा डिफाइन किया, लीनियर चार्ज डेंसिटी, 1 मीटर की वायर पे कितना हमें चार्ज मिला, सेम बेटा यहां पे वही माहौल है, इस पूरे यहां पे वॉल्यूम पे चार्ज है। तो इस सॉलिड स्फीयर के 1 मीटर क्यूब के वॉल्यूम में, ध्यान से सुनना, इस सॉलिड स्फीयर के 1 मीटर क्यूब के वॉल्यूम में, मतलब अगर मैं अंदर 1 मीटर क्यूब का वॉल्यूम ले लूं तो उसके ऊपर मुझे कितना चार्ज दिखाई देगा, वो रो होगा। और रो को कैसे डिफाइन करेंगे, total charge by total volume. तो total charge capital Q, capital Q total charge capital Q है, और टोटल वॉल्यूम क्या होगा जी, सॉलिड स्फीयर है तो पूरा वॉल्यूम होगा 4 pi by 3 r cube. तो अगर मैं यहां पे बेटा Q को एलिमिनेट कर दूं, which is the rho into 4 pi by 3 r cube, rho into 4 pi by 3 r cube, तो ये फॉर्मूला भी बेटा इंपॉर्टेंट है, rho r by 3 epsilon naught. ये भी अपने आप में कई बार पूछ लिया जाता है। मुद्दे की बात अगर मैं आपको बताऊं, इलेक्ट्रिक फील्ड अंदर जो है वो r के प्रोपोर्शनल है, it is proportional to r, ठीक है। तो आप देख सकते हो, तो अगर मैं आपके सामने ग्राफ बनाऊं, इलेक्ट्रिक फील्ड अंदर जो है बेटा वो हमारी r के प्रोपोर्शनल है, और बाहर जो हमारी इलेक्ट्रिक फील्ड है वो हमारी 1 बाई are square के प्रोपोर्शनल है। इसी फॉर्मेट पे, इसी पैटर्न पे आपकी सारी चीजें आगे चलेंगी बच्चों, ठीक है जी। तो ग्राफ बहुत सिंपल है, पहले स्ट्रेट लाइन आएगा, आगे चल के आपका 1 बाई are square के हिसाब से डिके कर जाएगा। चैट बॉक्स में बल्ले बल्ले कर दो। हॉलो स्फीयर होता, बाहर और सरफेस पे सेम रहता, अंदर जीरो हो जाता। सॉलिड स्फीयर में बस इतना ही फर्क है, अंदर वाला फॉर्मूला चेंज हो रहा है, बाहर वाले हमारे वही है। तो अंदर वाला फॉर्मूला जो है हमारा सॉलिड स्फीयर में उसकी वैल्यू है K Q by capital R cube into small r, basically proportional to small r है। तो मतलब अंदर इलेक्ट्रिक फील्ड are के प्रोपोर्शनल है, मतलब y equal to x straight वाली स्ट्रेट लाइन, बाहर हमारा 1 बाई are square से वो डिके करेगा, ठीक है जी। क्वेश्चन देखो बेटा 2023 का अप्रैल अटेम्प्ट का आंसर बताओ, क्या तुम्हें लगता है इसमें पेन उठाने की जरूरत है? Graphical variation of electric field due to uniformly charged insulating solid sphere of radius r with distance r from the center O is represented by। तो यार ये हमारा आपके सामने बेटा क्या है, ये हमारा एक सॉलिड स्फीयर है। कौन है? Solid sphere. Insulator मतलब समझ गए, अब उसने कंफर्म कर दिया, टेंशन नहीं लेनी, ये नॉन कंडक्टर होगा, insulator is a non conductor. तो मतलब ओरिजिनल ऑथेंटिक सॉलिड स्फीयर है। इलेक्ट्रिक फील्ड का ग्राफ साफ साफ पता लग रहा है, डी ऑप्शन, अंदर प्रोपोर्शनल टू are, बाहर 1 बाई are square. इस साल का क्वेश्चन है, इस साल 2023। अब मैं आपको बता रहा हूं थोड़ा सा ट्रिक क्या आती है, ट्रिक ये आती है कई बार इंसुलेटर की जगह मेटल वर्ड लिख देते हैं, ऑफ मेटल सॉलिड स्फीयर। तो वो फिर क्या होगा, वो चाहे सॉलिड स्फीयर है लेकिन मेटल है मतलब कंडक्टर है, तो सॉलिड स्फीयर कभी भी कंडक्टर से नहीं बन सकता, तो वो एक हॉलो की तरह ही बिहेव करेगा। तो उस केस में आपका आंसर जो होगा वो हमारा वही हॉलो स्फीयर वाला, अंदर जीरो और बाहर हमारा 1 बाई are square. तो ये रहता है हमारा छोटी मोटी चेंजेस। बाकी बेटा कुछ और फॉर्मूले हैं आपके सामने मैं रख रहा हूं, इन्हें आप देखते जाएं। जैसे इनफाइनाइट शीट का एक बड़ा फेमस फॉर्मूला है। अगर आपके पास बेटा एक इनफाइनाइट शीट है जिसकी सरफेस चार्ज डेंसिटी सिग्मा है, अब देखो शीट के ऊपर जो चार्ज होगा वो एरिया पे होगा, तो सिग्मा को समझ रहे हो, what is sigma? इसके Sigma is your surface charge density. Surface charge density, कितना चार्ज है कूलम पर मीटर स्क्वायर, कितना चार्ज है हमारा, मेरे बच्चों समझ रहे हो? सरफेस चार्ज डेंसिटी का मतलब है कितना चार्ज है मेरे यूनिट एरिया पे। तो आपके सामने बेटा आप स्क्रीन पे देख रहे हैं, अगर मैं सिग्मा की वैल्यू लेता हूं let's say 2, मतलब मान लो अगर मैं इस शीट पे, ये इन्फाइनाइट शीट है, मतलब it is approaching everywhere infinity, है ना, ये यहां से भी इंफिनिटी पे जा रही है, यहां से भी इंफिनिटी पे जा रही है, यहां से भी इंफिनिटी पे जा रही है, यहां से भी इंफिनिटी पे जा रही है ना, everywhere this sheet is approaching infinity, everywhere this sheet is guys you know approaching infinity. तो आप इस सिंपल सी बात को बेटा याद रखिए कि अगर मैं आपसे पूछूं कि यार एक मेरे पास शीट है, इस शीट के 1 मीटर स्क्वायर के एरिया पे मुझे कितना चार्ज दिखाई देगा, तो उस 1 मीटर स्क्वायर के एरिया पे जो हमें चार्ज दिखाई देता है उसे हम क्या कहते हैं मैंने सर? सिग्मा। तो सिग्मा की वैल्यू अगर 2 है तो इसका मतलब क्या है, 2 कूलम पर मीटर स्क्वायर। तो मतलब अगर मैं 1 मीटर स्क्वायर का एरिया लूं तो वहां पे मुझे 2 चार्ज दिखाई देगा। ऐसे जैसे वायर में चार्ज लाइन पे होता है तो लीनियर चार्ज डेंसिटी, शीट पे हमारा एरिया पे होता है तो सरफेस चार्ज डेंसिटी, स्फीयर पे हमारा वॉल्यूम में होता है तो वॉल्यूम चार्ज डेंसिटी। ठीक है जी, छोटी छोटी बातें हैं, बाकी इसके अंदर कुछ नहीं है। तो एक इन्फाइनाइट शीट है बेटा, तो इसकी वजह से जो इलेक्ट्रिक फील्ड होती है उसकी वैल्यू होती है सिग्मा बाय 2 एप्सिलॉन not. और बेटा ये सिग्मा बाय 2 एप्सिलॉन not मैं आपके सामने रख तो दे रहा हूं, लेकिन इससे आपको ये पता लगना चाहिए कि यार ये जो इलेक्ट्रिक फील्ड है ये कांस्टेंट इलेक्ट्रिक फील्ड है, मतलब आर पे डिपेंड नहीं करती। देख रहे हो यहां पे इस पॉइंट का जो डिस्टेंस है, इस पॉइंट का जो डिस्टेंस है let's say that is small r, उस पे डिपेंड नहीं करती। सिग्मा कांस्टेंट है पूरी शीट के लिए, एप्सिलॉन not भी कांस्टेंट है। तो मतलब ये जो फील्ड है इस पॉइंट पे डिपेंड नहीं करती, मतलब हर जगह सेम है। और इस इलेक्ट्रिक फील्ड को हम बोलते हैं uniform electric field. Constant electric field जो बेटा होती है स्पेस में उसे यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड भी कहते हैं। अब इसी का बेटा मैं अगर आपके सामने 2D में एक पिक्चर बना दूं तो आपके सामने बेटा एक शीट है, अब 3D तो बन गया आपके सामने, शीट पे चार्ज डेंसिटी let's say बच्चों सिग्मा है, तो इस सिग्मा की वजह से समझ रहे हो ये शीट का, इसी शीट का अगर मैं यहां सामने से देखूं, अगर इसका 2D version बनाऊं तो इससे जो इलेक्ट्रिक फील्ड निकल रही है, याद रखना बच्चों उस इलेक्ट्रिक फील्ड को एक तो मैं इक्वली स्पेस्ड पैरेलल लाइन से रिप्रेजेंट करूंगा। किससे रिप्रेजेंट करूंगा vinay sir? Equally spaced parallel lines, और उसकी वैल्यू जो होगी वो होगी हमारी sigma by 2 epsilon naught and again sigma by 2 epsilon naught. अब आप पूछोगे सर ये कैसे निकला? देखो यार बड़ी सीधी सी बात है, एक शीट की वजह से मैंने आपको बोला electric field sigma by 2 epsilon naught, मतलब हर जगह सेम है।
अगर हर जगह उसकी वैल्यू सेम है मतलब इलेक्ट्रिक फील्ड जो होगी वो एक तो यूनिफॉर्म होगी। और पैरेलल लाइन क्यों? क्योंकि बेटा हर जगह स्पेसिंग सेम है। अगर फील्ड की स्पेसिंग कम हो तो फील्ड बढ़ जाती है, फील्ड लाइंस की स्पेसिंग बढ़ जाए तो फील्ड कम हो जाती है। तो मतलब पैरेलल लाइंस का मतलब यहां पे भी वही स्पेसिंग है, यहां भी वही स्पेसिंग है, यहां भी वही स्पेसिंग है, यहां भी वही स्पेसिंग है। तो अगर पैरेलल लाइंस आपकी होंगी तो हमारी इक्वली स्पेस्ड होंगी, और इक्वली स्पेस्ड फील्ड्स का मतलब यहां पे यह हुआ कि हर जगह उसका जो मैग्नीट्यूड है वो सेम है। It is independent of small r, small r के इंडिपेंडेंट है। यस सर, डन है, डन है। अब यार इसमें ना एक और बड़ा इंपॉर्टेंट केस है जो आपको अपने दिमाग में रखना है, that is a very very famous case. और वो फेमस केस है बेटा हमारा, अगर हमने आइडेंटिकल दो शीट्स रख दी आमने सामने, तो एक शीट बेटा देखो आपके सामने मैंने रख दी ये प्लस सिग्मा, और एक शीट, ये बड़ा इंपॉर्टेंट केस है, दो आइडेंटिकल शीट, एक ये this is your sheet one, this is my sheet one, और ऐसे ही बेटा एक और शीट मैंने रख दी आइडेंटिकल, उसी का ही भाई शीट टू, लेकिन दोनों पे चार्ज डेंसिटी सेम है। तो उस केस में बेटा याद रखना बीच में इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो हो जाती है और आउटर रीजन में sigma by epsilon naught, sigma by epsilon naught हो जाती है। अब क्यों हुआ सोच के देखो बेटा, अब इस रीजन में इसका फील्ड भी आएगा, इस शीट वन का फील्ड आएगा sigma by 2 epsilon naught, और ये वाली भी अगर पॉजिटिवली चार्ज हुई तो वो भी उसी डायरेक्शन में ऐड करेगी, तो sigma by 2 plus sigma by 2 जो आप देखोगे नेट आपका सिग्मा बाय एप्सिलॉन not बन जाएगा। तो ऐसे ही यहां भी ऐड हो जाएगी, यहां भी ऐड हो जाएगी, बीच वाले रीजन में कट जाएगी। सोच के देखो इस शीट का आएगा इस तरफ, इस शीट का आएगा रेडियली इस तरफ, तो अगर आप देखो दोनों हमारे कट जाएंगे, नेट फील्ड हमारी जीरो हो गई। ऐसे ही बेटा और भी एक बड़ा इंटरेस्टिंग केस है, अगर मैं दोनों शीट्स आइडेंटिकल लूं, एक मेरी शीट ये है शीट वन, एक मेरी ये है शीट वन, और एक हमारी ये शीट है शीट टू। मेरी बच्चों बात समझ रहे हो, this is the second sheet. तो एक पे हमारा positive charge density plus sigma, दूसरी उसकी आइडेंटिकल माइनस सिग्मा, मतलब एक मैंने पॉजिटिव सिग्मा वाली शीट ले ली, बिल्कुल उसके सामने एक नेगेटिव वाली बेटा मैंने शीट और रख दी। और आपसे पूछूं अब हमारा क्या माहौल है, तो याद रखिएगा आउटसाइड रीजन में फील्ड कैंसिल हो जाएगी, तो आउटसाइड रीजन में फील्ड की वैल्यू जीरो हो जाएगी, और अंदर जो फील्ड होगी ये होगी हमारी सिग्मा बाय एप्सिलॉन। सोच के देखो, इसका फील्ड जो होगा वो होगा आउटवर्ड, उसका फील्ड जो होगा वो होगा इनवर्ड, तो एक्चुअली दोनों का फील्ड ऐड होगा, तो नेट फील्ड जो होगी वो इसका ट्वाइस होगी, तो वैल्यू अंदर बन जाएगी सिग्मा बाय एप्सिलॉन not. और इसी अरेंजमेंट का बेटा नाम है कैपेसिटर। इसी अरेंजमेंट को हम क्या बोलते हैं, ये हमारा आगे जाके एक चैप्टर है पूरा, इसी अरेंजमेंट को हम क्या कहते हैं, capacitor. What is a capacitor? A capacitor is a device which is used to store energy in the form of electric field. अब देखो आप, अगर मैं एक पॉजिटिव शीट ले लूं, एक मैं नेगेटिव चार्ज की शीट ले लूं, तो मैंने एक तरह से एक अरेंजमेंट बना दिया जिस अरेंजमेंट के अंदर इलेक्ट्रिक फील्ड स्टोर हो गई है, ना बाहर है ना इधर है, बस उस अरेंजमेंट के बीच में इलेक्ट्रिक फील्ड स्टोर हो गई। तो ऐसे ही एक डिवाइस को हम कहते हैं जिसमें इलेक्ट्रिक फील्ड दो कंडक्टर्स के बीच में कहीं पड़ जाए, उसको हम कहते हैं कैपेसिटर। ये इलेक्ट्रिक फील्ड का घर है। तुम अपने घर में रहते हो, मैं अपने घर में रहता हूं, इलेक्ट्रिक फील्ड का जो घर है वो हमारा कैपेसिटर है। बात समझ रहे हैं बच्चों? करेक्ट बात? Done done, okay. तो ये हमारी बड़ा छोटी मोटी बातें हैं। देखो 2023 में क्वेश्चन आया, इसके ऊपर क्वेश्चन देखिए आप, देखो अंदर इधर ये प्लस सिग्मा, ये वाला हमारा भी प्लस सिग्मा, तो समझ गए कौन सा केस हो गया, कौन सा केस हो गया? ये दोनों पॉजिटिव हैं, अंदर जीरो, इधर sigma by epsilon naught left, इधर sigma by epsilon naught right. तो आपसे पूछा कि कौन सी ऑप्शन, देखो ये रीजन 1, ये रीजन 2, ये रीजन 3, सीधा मुद्दे की बात पे करेंगे। रीजन 2 में जीरो होगी, अंदर वाले रीजन में जीरो, तो रीजन 2 जीरो यहां दिख रहा है, यहां मुझे नहीं दिख रहा, इसे रिजेक्ट कर देंगे, यहां दिख रहा है पॉसिबिलिटी है, और यहां दिख रहा है, चलो पॉसिबिलिटी है, ठीक है, तो बी ऑप्शन रिजेक्ट हो गया। अब देखो बेटा रीजन 1 में आप जानते हो इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू होगी sigma by epsilon naught left की तरफ, इधर होगी sigma by epsilon naught again right की तरफ। तो रीजन 1 में सिग्मा बाय एप्सिलॉन not, ये 2 सिग्मा कह रहे हैं, ये भी रिजेक्ट हो गया। और इधर है हमारा minus sigma by epsilon naught, ये देखो ये लॉजिकल है, है ना, अगर वेक्टर फॉर्म में लिखें तो माइनस एन कैप, एन कैप को आई कैप मान लो, तो बेसिकली ये माइनस आई कैप है, तो ये फील्ड लेफ्ट होगी, वो वाली फील्ड होगी वो राइट होगी। तो मुझे लगता है ये ऑप्शन हमारी सही है, सिग्मा बाय 2 वाला भी हमारा रिजेक्ट हो गया। तो D option is my absolutely correct answer. देखो इसी साल 2023 का ये क्वेश्चन है बच्चों, ठीक है। तो you see lots of direct question, lots of direct question on these particular forms बच्चों, ठीक है बच्चों। इसके अलावा यार थोड़ा सा आपको और दो फॉर्मूले बता रहा हूं, इतने ज्यादा फेमस नहीं है, इतने ज्यादा नहीं आते, बट ठीक है अगर याद रख लो तो अच्छी बात है, नुकसान कुछ नहीं है, याद रखने में थोड़ी और सेफर साइड हो जाती है। जो हमारे मेजर इंपॉर्टेंट है मैं आपको बता देता हूं। पॉइंट चार्ज की फील्ड सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, उसके बाद हॉलो स्फीयर की बहुत इंपॉर्टेंट है, सॉलिड स्फीयर की सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो ये तीन जो हैं, point charge, hollow sphere, solid sphere, ये टॉप मोस्ट प्रायोरिटी पे है। इसके बाद जो सबसे इंपॉर्टेंट है वो रिंग है। रिंग की फील्ड के ऊपर बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं। कभी कभी हमसे शीट की फील्ड पूछ ली जाती है, या कभी कभी हमसे वायर की वजह से फील्ड पूछ ली जाती है। तो ये हमारा सीक्वेंस रहेगा प्रायोरिटी वाइज, लेकिन हाँ कुछ और फॉर्मूले भी इंटीग्रेट करके निकल आते हैं, तो उनके फॉर्मूले याद रख लो बस एज अ सेफर साइड के लिए। तो पहले तो मैं आपको डिस्क का बता देता हूं। अगर आपसे डिस्क की कोई फील्ड पूछ ले तो बेटा अगेन डिस्क पे पूरे एरिया पे चार्ज होगा, तो डिस्क के लिए भी हम क्या डिफाइन करेंगे, सरफेस चार्ज डेंसिटी, कितना चार्ज है उसके यूनिट एरिया पे, कूलम पर मीटर स्क्वायर, समझ रहे हो, कितना चार्ज है उसके यूनिट एरिया पे। तो एक मीटर स्क्वायर के एरिया ले लो, एक मीटर स्क्वायर के एरिया पे कितना चार्ज हमें दिखाई देगा उसे हम सिग्मा कहते हैं। तो sigma is basically surface charge density coulomb per metre square. तो अगर एक सरफेस चार्ज डेंसिटी डिस्क पे हमारी सिग्मा है, तो उससे अगर कुछ डिस्टेंस पे मुझे इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू निकालनी है, तो उस पॉइंट का उस पॉइंट का जो डिस्क की पेरिफेरी है वहां पे जो हमारा एंगल सबटेंड होता है, अगर वो एंगल हमारा थीटा है तो फॉर्मूला याद रखो sigma by 2 epsilon naught into 1 minus cos theta, sigma by 2 epsilon naught into vinay sir 1 minus cos theta. ठीक है जी, तो ये याद रखो, अच्छी बात है। और कई बार डिस्क वैसे बहुत रेयर पूछी जाती है, बट स्टिल याद रख लो तो कोई इसमें नुकसान नहीं है। और साथ ही साथ बच्चों एक ये अगर आप फॉर्मूला याद रखें, देखो यार अगर एक हमारी इनफाइनाइट वायर है और परपेंडिकुलर डिस्टेंस पे इलेक्ट्रिक फील्ड आपसे पूछी जाए, वो फॉर्मूला आप सबको पता है, उसकी वैल्यू आप जानते हैं, वो होता है हमारा 2k lambda by are. लेकिन अगर मान लो वो पॉइंट हमारा परपेंडिकुलर बाइसेक्टर ना हो और साथ ही साथ हमारी वायर भी इनफाइनाइट ना हो, हमारी वायर भी इनफाइनाइट ना हो, तो उस केस में वहां पे उस पॉइंट पे इलेक्ट्रिक फील्ड के दो कंपोनेंट आते हैं। एक कंपोनेंट आता है हमारा पैरेलल कंपोनेंट, एक आता है हमारा परपेंडिकुलर कंपोनेंट। पैरेलल कंपोनेंट का मतलब कि वो कंपोनेंट हमारा वायर के पैरेलल है, परपेंडिकुलर कंपोनेंट का मतलब कि वो कंपोनेंट जो है वो वायर के परपेंडिकुलर है। तो बेटा सिंपल सी बात है बेटा, परपेंडिकुलर कंपोनेंट और पैरेलल कंपोनेंट दोनों स्टार्ट होते हैं के लैम्डा बाय are से, K lambda by R, K lambda by R, R हो गया, आर कह लो डी कह लो, बेसिकली हो गया परपेंडिकुलर डिस्टेंस। और साथ ही साथ बेटा याद रखो परपेंडिकुलर कंपोनेंट में वैल्यू आती है sine alpha plus sine beta की, और वहां पे आती है पैरेलल कंपोनेंट में cos alpha minus cos beta. तो परपेंडिकुलर में याद रखना है sine alpha plus sine beta, उसमें आता है cos alpha minus cos beta. और अल्फा बीटा कौन है, मैं यहां लिख देता हूं अल्फा बीटा कौन है, alpha beta are the angles, मैं लिख देता हूं alpha beta are the angles measured from perpendicular distance in opposite directions, in opposite directions to reach ends of wire। बड़ा इंटरेस्टिंग पॉइंट है बेटा, ध्यान से सुनना यार। देखो मैं आपको अगली स्लाइड पे बताता हूं, आपको अच्छा लगेगा सुन के। देखो ये हमारी बेटा वायर है, ये हमारी वायर है। लीनियर चार्ज डेंसिटी इस वायर पे जो है वो हमारी कितनी है, lambda. Linear charge density coulomb per metre, मतलब एक मीटर की लेंथ पे कितना हमें चार्ज डिफाइन है ना, चार्ज हमें दिखा। अगर मान लो मैं यहां पे कोई एक पॉइंट ले लूं और इस पॉइंट का परपेंडिकुलर डिस्टेंस वायर से अगर स्मॉल are है, इस पॉइंट का वायर से परपेंडिकुलर डिस्टेंस अगर स्मॉल are है, तो यार बड़ी सीधी सी बात बेटा मैं अगर आपको यहां पे बताऊं, इस पॉइंट, अब देखो ध्यान से सुनना, अब हमारा जो रेफरेंस है वो है परपेंडिकुलर डिस्टेंस। अब परपेंडिकुलर डिस्टेंस से कितना एंगल मुझे घूमना पड़ा इस एक एंड को टच करने के लिए, वो हो गया अल्फा। और ऐसे ही कितना एंगल मुझे घूमना पड़ा दूसरे एंड को टच करने के लिए बेटा, वो हो गया हमारा बीटा। ध्यान से सुनिए इस बात को, very interesting points and important points also.
अल्फा बीटा कौन है? Alpha beta are the angles measured from perpendicular distance. तो रेफरेंस कौन है? रेफरेंस है मेरा perpendicular distance in opposite direction, अगर एक क्लॉकवाइज दूसरा एंटी क्लॉकवाइज, जिससे वायर के एंड्स तक जाया जा सके। ये लिखा मैंने, these are the angles measured from perpendicular distance. तो रेफरेंस हो गया perpendicular distance in opposite direction, एक क्लॉकवाइज दूसरा anti clockwise, in opposite direction. ये अगला पॉइंट है, to reach the ends of the wire, जिससे वायर्स के एंड्स तक पहुंचा जा सके। और बेटा सीधी सी बात है, अब आपको ये बात समझ में आ रही होगी बच्चों, इसे आप सोच के देखो यार, बड़ी कॉमन सेंस वाली बात है। अब इस पॉइंट पे एक इलेक्ट्रिक फील्ड तो डेफिनेटली ऊपर की तरफ आएगी, इसे मैं ई परपेंडिकुलर कह देता हूं, है ना, this component is perpendicular to the wire. अब देखो इस तरफ अगर मान लो चार्ज हमारा ज्यादा है, इस तरफ चार्ज ज्यादा है, तो उसके जो कंपोनेंट्स आएंगे वो ज्यादा आएंगे, तो इस तरफ एक कंपोनेंट हमारा बच जाएगा, तो it is E parallel. अब ई पैरेलल एक्चुअली बेटा अगर इस पॉइंट को मैं इधर शिफ्ट कर दूं तो इस तरफ चार्ज बढ़ जाएगा, तो पैरेलल कंपोनेंट इधर भी आ जाएगा। तो आपको थोड़ा कॉमन सेंस है वहां पे उसको देखना है, ठीक है जी। तो मुद्दे की बात अगर मैं आपके सामने यहाँ पे रखूं कि sir what are the formulas, तो मैं लिख देता हूं ताकि आपके दिमाग में ये छप जाए। ई परपेंडिकुलर हो या ई पैरेलल हो, याद कैसे लिखना है बच्चों, याद रखो जैसे मैं शब्दों को बोल रहा हूं, K lambda by R, K lambda by R दोनों में आएगा, ठीक है ना, K lambda by R, K lambda by R. Perpendicular component में आता है sine alpha plus sine beta, और अगेन पैरेलल कंपोनेंट में आता है हमारा cos alpha minus cos beta. और आप देखो अगेन बेटा ये बात यहां पे फिर से होती है, अगर मैं यहां पे पैरेलल कंपोनेंट की बात करूं, मतलब आप अगर सिमेट्रिकल पॉइंट पे हो, अगर आप एग्जैक्टली बेटा मान लो बिल्कुल सिमेट्रिकल पॉइंट पे हो, तो अल्फा बीटा हमारा इक्वल हो जाएगा। अगर आप बिल्कुल परपेंडिकुलर बाइसेक्टर पे खड़े हो तो अल्फा बीटा बराबर हो जाएंगे, ये कंपोनेंट आपका एग्जिस्ट नहीं करेगा। ये वैसे भी लॉजिकल बात है ना, अगर तुम एग्जैक्टली बेटा मिडल में खड़े हो वायर के, यहाँ परपेंडिकुलर पे खड़े हो, तो ये कंपोनेंट फिर आपका नहीं आएगा, सिर्फ ये वाला कंपोनेंट आएगा। और साथ ही साथ बेटा अगर आपकी वायर इनफाइनाइट है, सोच के देखना है ना, फॉर इनफाइनाइट वायर, यहीं पे मैं ले आता हूं, यहाँ पे अगर इनफाइनाइट वायर की अगर बेटा बात कर ली जाए, है ना, मैं यहां बना देता हूं आप लोगों के लिए। Let's if I talk about infinite wire, अगर एक इनफाइनाइट वायर को बेटा हम ले लें, मतलब ये वायर हमारी मान लो इंफिनिटी से आ रही है, है ना, और फाइनली आगे इंफिनिटी पे जा रही है। तो if I have an infinite wire बच्चों, तो आपको इस पॉइंट पे अगर इलेक्ट्रिक फील्ड निकालनी है तो बेटा आप इस बात से सहमत होंगे, ये परपेंडिकुलर डिस्टेंस मेरा अगर आर है तो आप इस बात से बेटा सहमत होंगे हमारी जो नेट इलेक्ट्रिक फील्ड है वो इस डायरेक्शन में होगी। और क्यों इस डायरेक्शन में होगी बेटा, again this is very logical. आप देखो इस बार हमारा अल्फा भी 90 डिग्री है और हमारा बीटा भी 90 डिग्री है। I hope बेटा आप इस बात को समझ रहे हो।
आप इस बात को समझ रहे हो, है ना। अब देखो जरा, अगर ये पॉइंट मैं पीछे ले जाऊं तो ये अल्फा जो है हमें और रोटेट होकर इधर मिलेगा, तो alpha is also 90, alpha is also 90, beta is also guys you know 90 degree. तो इन this case बेटा अल्फा बीटा हमारे दोनों 90 को अप्रोच करेंगे, तो हमारा पैरेलल कंपोनेंट तो वैसे ही जीरो हो गया, पैरेलल कंपोनेंट आना ही नहीं है, cos 0 cos 90 plus cos 0 minus 0 आ जाएगा। और यहाँ पे 90 प्लस 90 डालोगे तो बेटा देखो 1 प्लस 1 ये 2, तो आप देखो ये फॉर्मूला हमारा बन जाएगा कितना, 2k lambda by r, 2k lambda by r। बड़ा इंटरेस्टिंग एक हमारा ये फॉर्मूला है जो बेटा आपसे कई बार पूछ लिया जाता है। ये सर डन है, डन है मेरे बच्चों। और ये फॉर्मूला हमने पहले भी आपको याद करवाया था, बेसिकली ये जेनरिक फॉर्मूला, ये वाला फॉर्मूला जेनरिक फॉर्मूला है, ठीक है जी। अच्छा एक और अगर याद रख लो थोड़ा सा और सेफ हो जाते हो। अगर मान लो मेरी वायर सेमी इनफाइनाइट वायर है, है ना, मतलब मान लो मैं ऐसी वायर ले लेता हूं सेमी इनफाइनाइट वायर, एक ये बड़ी हमारी बेटा इंटरेस्टिंग कई बार पूछ ली जाती है पेपर में, तो याद रख लोगे तो अच्छा, थोड़ा और सेफ हो जाते हो। तो सेमी इनफाइनाइट वायर अगर यार ले ली जाए, है ना, let's say मैं आपके सामने एक ये वायर ले लूं, ये वायर अगर आपके सामने बेटा रख दी जाए तो आप देखो बेटा इसके ऊपर लीनियर चार्ज डेंसिटी हमारी लैम्डा है, और पॉइंट बेटा अगर मैं बिल्कुल सामने यहां रख दूं, let's say this is the point, ये मेरा पॉइंट है जो मैंने बिल्कुल इसके सामने रख दिया at a perpendicular distance r। तो बेटा बताओ इसके साथ क्या होगा, अगर ये सेमी इनफाइनाइट वायर है, मतलब पूरी वायर का बिल्कुल 50% वाला पॉइंट है, तो इस पॉइंट पे बेटा अगर आपको इलेक्ट्रिक फील्ड निकालनी है, जरा नोटिस करना बच्चों, एक देखो अब देखो नीचे तो चार्ज है ही नहीं, ऊपर ही चार्ज है, तो उसका सारा फील्ड ऐसे एंगल पे जाएगा, सारा फील्ड आप समझ रहे हो, निकालोगे ऐसे एंगल पे जाएगा, तो उसका एक हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट होगा, एक वर्टिकल होगा। तो एक कंपोनेंट हमारा ऐसे आएगा और एक कंपोनेंट हमारा ऐसे आएगा, समझ पा रहे हो। और यहां पे बेटा इन दोनों कंपोनेंट्स की वैल्यू भी याद रखो, ये होती है के लैम्डा बाय are और के लैम्डा बाय are. अब कैसे निकली बेटा, बहुत सीधी सी बात है, आप यहां पे देख सकते हो अल्फा की वैल्यू जो है वो 0 डिग्री है और जो बीटा है बेटा वो हमारा 90 डिग्री है, है ना। आपको समझ में आ रहा होगा, हमारा रेफरेंस ये है। अब एक्चुअली में अगर हम देखें अल्फा हमें नीचे मिलना था, मेरी बात समझ रहे हो, अल्फा हमें नीचे जाके मिलना था, और बीटा आप देख पा रहे हो बेटा, बीटा एक्चुअली हमें लेने के लिए, बीटा हमें लेने के लिए हमें इंफिनिटी पे जाना पड़ेगा, this is beta, है ना। तो अल्फा समझ रहे हो, इस ये रेफरेंस है, रेफरेंस से ये हो गया रेफरेंस परपेंडिकुलर डिस्टेंस, कितना नीचे जाना पड़ा और कितना ऊपर जाना पड़ा दूसरे एंड पे जाने के लिए, ऑपोजिट डायरेक्शन में अल्फा बीटा मिलते हैं, रेफरेंस हमारा ये है। अब देखो बेटा हमारा अल्फा तो जीरो ही हो गया, हमें सामने ही मिल गया, हमें रोटेट ही नहीं करना पड़ा। बीटा हमारा देखो इस पॉइंट को टच करने के लिए हमें बीटा इंफिनिटी पे जाना पड़ेगा, तो बीटा 90 को अप्रोच कर रहे हैं, अल्फा एक्चुअली में हमारा बेटा जो है यहाँ पे वो हमारा जीरो है। तो आप देख सकते हो ना अल्फा सीधा ही मिल गया हमें, अल्फा जो है vinay sir वो हमें सीधा ही मिल गया, तो अल्फा की वैल्यू जो है वो 0 डिग्री आ गई। बीटा 90, आप यहाँ पे बेटा वैल्यूज पुट करना है ना, एक 0 एक 90, तो आपको समझ में आएगा पैरेलल और परपेंडिकुलर कंपोनेंट दोनों k lambda by r k lambda by r निकल आएंगे। ये सवाल है, कई बार सीधा पूछ लिया जाता है, बस दिमाग में रखिए, बाकी इसके ऊपर कोई टेंशन वाली बात नहीं है बच्चों। यस सर, यस सर। तो फील्ड बेटा हमारी यहाँ पे मेजरली हो गई है। अब एक छोटा सा पॉइंट ऑफिशियली आपको बता रहा हूं, अनऑफिशियली तो हमने इसे कई बार इस सेशन के दौरान देख ही लिए कि यार एक्चुअली में अगर मैं आपके सामने ये लाइन लिखता हूं कि जो force per unit test charge है ये मेरी अगर इलेक्ट्रिक फील्ड है, तो मैं इस बात को फिर दोबारा दोहरा देता हूं, जो फोर्स होती है वो बेसिकली Q into E के बराबर होती है। तो मतलब यार अगर तुम्हारे सामने एक इलेक्ट्रिक फील्ड है, ध्यान से सुनना मेरे बच्चों स्क्रीन पे, आपके सामने बच्चों अगर एक इलेक्ट्रिक फील्ड है जिसका मैग्नीट्यूड E है, और हमने यहां पे दो चार्ज रख दिए, एक रख दिया बेटा पॉजिटिव चार्ज और एक रख दिया नेगेटिव चार्ज। ध्यान से सुनना इस बात को। तो पॉजिटिव चार्ज पे फोर्स जो होगी वो होगी फील्ड की डायरेक्शन में, तो वो फोर्स इधर लगेगी, that is QE। और ऐसे ही अगर ये चार्ज हमारा नेगेटिव हुआ तो फोर्स QE ही होगी लेकिन फील्ड के ऑपोजिट लगेगी। तो ये हमने ऑफिशियली अब एक बार आपको दोबारा बता दिया है, that is the force due to electric field. Unofficially इसको मैंने पूरे सेशन के अंदर यूज ही किया है। मैं सीधा एक धांसू क्वेश्चन आपको करवाता हूं बेटा, जो आपका पेपर में कई बार पूछ लिया जाता है, ठीक है। ये लल्लू प्रॉब्लम है, ये देख लेते हैं, इसके बाद एक अच्छा क्वेश्चन करेंगे, फिर अपना आज का सेशन डन है। क्वेश्चन रीड करो जरा एक बार। हाँ जी बच्चों, बेटा लाइक the video, शाबाश, लाइक कर दें और साथ ही साथ सब्सक्राइब कर लें। बहुत सारे बच्चे शायद इसे पहली बार देख रहे हो तो इस चैनल पे सब कुछ तुम्हें करवाया जा रहा है, बस आपको थोड़ा सा रेगुलरिटी बच्चों रखनी है। क्वेश्चन देखो, कह रहे एक वर्टिकल इलेक्ट्रिक फील्ड है जिसका मैग्नीट्यूड बेटा आपको गिवन है इतना। I have a vertical electric field जिसका मुझे मैग्नीट्यूड गिवन है, ठीक है। तो मेरी बात समझ रहे हो? तो मेरे पास एक वर्टिकल इलेक्ट्रिक फील्ड है E, और मुझे उस इलेक्ट्रिक फील्ड का मैग्नीट्यूड गिवन है कितना, 4.9 into 10⁵ newton per coulomb, ठीक है जी, हमें वैल्यू गिवन है। It just prevents a water droplet of mass from falling. तो हमारे पास एक वाटर ड्रॉपलेट है, ठीक है, तो मान लो एक कोई वाटर का ड्रॉपलेट है, उसके ऊपर कुछ चार्ज क्यू होगा, उसके ऊपर मास कुछ उसका एम होगा, तो वो नीचे नहीं गिर रहा। तो बड़ी सीधी सी बात है बेटा, नीचे क्यों नहीं गिर रहा? क्योंकि देखो एक इलेक्ट्रिक फील्ड अगर ऊपर है तो फोर्स ऊपर लग रही होगी बेटा हमारी कितनी, QE, और क्योंकि बेटा हमारा इसका अपना वेट भी नीचे लग रहा है तो that is equal to mg। तो आप यहाँ पे देख सकते हो QE जो है बेसिकली वो mg के बराबर है, QE equal to mg। तो अपवर्ड फोर्स नीचे वाली फोर्स को बैलेंस कर लेगी। तो यहां से बेटा मुझे किसकी वैल्यू निकालनी है, the value of charge. तो चार्ज की वैल्यू निकालनी है, Mg by electric field, mg by electric field। तो सिंपली आपको मास पता है, g पता है, इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू गिवन है आपको I guess, है ना, और वाटर ड्रॉपलेट का मास भी गिवन होगा मेरे ख्याल से, है ना, 0.1 ग्राम, तो इसे केजी में कन्वर्ट कर लो तो चार्ज की वैल्यू आपसे पूछी गई है, ठीक है ना। तो बहुत सिंपल क्वेश्चन है, सॉल्व करिए, बी बॉम्ब पे आपका सही जवाब आ जाएगा। अब सीधा एक अच्छा क्वालिटी क्वेश्चन डिस्कस कर रहा हूं जो स्क्रीन पे आपके सामने आ रहा है, सब बच्चे ध्यान से देखना। सबसे बेस्ट प्रॉब्लम है ना, ये बेस्ट क्वेश्चन है और मुझे बड़ा अच्छा लगा था बेटा, है ना, ये बेस्ट PYQ है, मुझे बड़ा अच्छा लगा ये सवाल जब इस साल 2023 में भी आया। तो इस क्वेश्चन की बड़ी इज्जत है, काफी सालों से ये मिसिंग था, इलेक्ट्रिक फील्ड के ऊपर ये सवाल आ नहीं रहा था, लेकिन इस बार जब मुझे याद है ये 25 जनवरी फर्स्ट डे ही था, पहला I guess 24 जनवरी पहला दिन था, सेकंड डे था हमारा 25 जनवरी, जब ये पहली अटेम्प्ट हमारी लास्ट ईयर I थी। तो मुझे याद है यार जब ये क्वेश्चन बच्चों ने हमें, हम मेमोरी बेस्ड डिस्कशन यूट्यूब पे करते हैं, आपके टाइम भी करेंगे, तो जब ये सवाल बच्चों ने आके बताया ना, मुझे बड़ा अच्छा लगा देख के यार, हाँ यार मतलब बच्चे हमारे यहाँ पे तगड़े हैं, बच्चे समझ रहे हैं यहाँ पे हो क्या रहा है, ठीक है। तो I really really like this problem, तो मुझे बड़ी खुशी हुई जब ये सवाल jee mains में आया था। मैं आराम से आपको इस क्वेश्चन को डिस्कस करूंगा, क्वेश्चन को जरा ध्यान से सुनना और समझना। देखो कह रहे हैं कि यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड हमारी बेटा एग्जिस्ट करती है between two charged parallel plate. तो देख रहे हो ऊपर पॉजिटिव चार्ज है, नीचे नेगेटिव प्लेट है, तो पॉजिटिव से नेगेटिव हमारी एक इलेक्ट्रिक फील्ड बेटा नीचे की तरफ क्रिएट हो रही है, ठीक है, इन the downward direction. मैं आगे आपके सामने यहाँ पे guys I will be needing a blank slide यार, मुझे एक स्लाइड यहाँ पे चाहिए होगी, तो let me do one thing, let me add one slide here, है ना, एक सेकंड दीजिए बस बच्चों मुझे। एक तो ये व्हाइट स्लाइड जब आती है इसको फिर हमें ब्लैक करना पड़ता है, इसको ब्लैक कर देते हैं, एक सेकंड दीजिए, हाँ बिल्कुल सही है। तो अब इसे अपन कॉपी कर लेते हैं, एक बार और पेस्ट कर लेते हैं, यस, हाँ जी। देखिए बच्चों ये सारा सेट कर दिया हमने, आ जाओ, हाँ बिल्कुल आओ बच्चों। देखो तो यार एक्चुअली में मैं आपके सामने साथ साथ डायग्राम भी एक ब्लैंक स्क्रीन पे बनाना चाहता हूं ताकि आपको पूरी सिचुएशन समझ में आए बेटा, ठीक है जी। तो यार ये हमारी एक पॉजिटिव चार्ज की शीट है और यार ये हमारी एक नेगेटिव चार्ज की शीट है। और यहां पे बच्चों ये बात याद रखिए, है ना, electron enters the field symmetrically between the plates with the kinetic energy हमें गिवन है, और हमें इस एक इलेक्ट्रॉन बेटा गिवन है, यहाँ पे एक इलेक्ट्रॉन गिवन है, इलेक्ट्रॉन का चार्ज -e है, मास m है, और ये इसके प्लेट्स के बीच में इसे हमने एक वेलोसिटी they the, let's say horizontal direction में vx। तो यही हमें गिवन है। Uniform electric field, electric field का मैग्नीट्यूड भी बेटा हमें गिवन है। इलेक्ट्रिक फील्ड जो है ये बेसिकली ऊपर से नीचे की तरफ आ रही है, I hope आप समझ पा रहे हो बच्चों, है ना। इलेक्ट्रिक फील्ड कुछ ऐसे आ रही है हमारी ई, है ना, ऊपर से नीचे की तरफ। तो इस इलेक्ट्रिक फील्ड का मैग्नीट्यूड भी हमें गिवन है कितना, 10 न्यूटन पर कूलम। देख रहे हो बच्चों, 10 न्यूटन पर कूलम। और एक इलेक्ट्रॉन हमारा, है ना, इसमें एंटर किया जिसकी काइनेटिक एनर्जी हमें गिवन है कितनी, 0.5 इलेक्ट्रॉन वोल्ट। तो एक इलेक्ट्रॉन हमारा नेगेटिव चार्ज हुआ, वो अंदर एंटर किया विद सम वेलोसिटी vx, और अगर मैं काइनेटिक एनर्जी की वैल्यू निकालूं हाफ m vx square, ये जो काइनेटिक एनर्जी है ये हमें गिवन है कितनी, 0.5 इलेक्ट्रॉन वोल्ट, 0.5 इलेक्ट्रॉन वोल्ट, ठीक है जी। और मैं आपको वैसे बेटा एक बात बता दूं, जो 1 इलेक्ट्रॉन वोल्ट होता है ये होता है 1.6 इंटू 10 की पावर -19 जूल्स। इलेक्ट्रॉन वोल्ट भी एनर्जी का यूनिट है, तो अगर इसे जूल्स में कन्वर्ट करोगे तो ये होता है हमारा 1.6 इंटू 10 की पावर -19 जूल्स बच्चों। तो इतनी उसके पास बेटा एनर्जी थी। अब जरा ध्यान से सुनना, अब जैसे ये इलेक्ट्रॉन बेटा एंटर करेगा, इलेक्ट्रिक फील्ड डाउनवर्ड है, तो इसके ऊपर अपवर्ड डायरेक्शन में एक फोर्स आएगी। ध्यान से सुनना, अपवर्ड डायरेक्शन में फोर्स लगेगी, मतलब अपवर्ड डायरेक्शन में हमारे पास एक्सेलरेशन आएगी। आप जरा नोटिस करना बच्चों, सारी सिचुएशन क्या है, ये हमारा बेसिकली 2D motion हो रहा है। तो एक्स एक्सिस में इनिशियल वेलोसिटी जीरो थी, सॉरी एक्स एक्सिस में इनिशियल वेलोसिटी हमारी vx थी, vx मेरी एक्स एक्सिस में वेलोसिटी थी, और वाई एक्सिस में हमारी इनिशियल वेलोसिटी जीरो थी, y में जीरो थी because सारी वेलोसिटी हॉरिजॉन्टल थी। अब ऐसे ही बेटा आप पे जो फोर्स लग रही है, एक्सेलरेशन कब आती है, जब हमें फोर्स मिलती है। इलेक्ट्रिक फील्ड नीचे है तो फोर्स ऊपर की तरफ लगेगी, तो एक्सेलरेशन वाई डायरेक्शन में आ जाएगी, और वो किसके बराबर होगी, QE by M। I hope आप समझ रहे हो। अगर इलेक्ट्रिक फील्ड नीचे है तो फोर्स जो वाई डायरेक्शन में लगेगी वो लगेगी QE। Charge हमारा E है, माइनस का मतलब वहां पे ऑपोजिट डायरेक्शन में QE by M। तो जिस डायरेक्शन में हमें धक्का मिलेगा उस डायरेक्शन में हमें बेटा फोर्स मिलेगी। तो अब एक्सेलरेशन y में आने की वजह से आप y direction में भी चलना शुरू कर दोगे, लेकिन आपके पास x में भी वेलोसिटी थी, आप y में भी उठना शुरू कर दोगे। तो I hope आपको बेटा समझ में आ रहा होगा कि बेसिकली ये एक कर्व्ड डायरेक्शन में हमारा चार्ज पार्टिकल चलने लग पड़ेगा। उसका सिंपल सा रीजन क्या है यार, क्योंकि जब हम इसको देखेंगे, क्योंकि y direction में जब एक्सेलरेशन आ जाएगी तो y direction में वेलोसिटी आनी भी शुरू हो जाएगी, x में वेलोसिटी तो पहले से ही थी, तो टेक्निकली स्पीकिंग हर इंस्टेंट पे वो उसके पास दो वेलोसिटी, दो डायरेक्शन में वेलोसिटी होगी, एक x में और एक y में, तो बेसिकली वो एंगल पे जाना शुरू कर देगा एक कर्व ट्रेजेक्टरी के ऊपर। और आपसे यही पूछा गया है जब फाइनली वो यहां से बाहर निकलेगा तो कितना एंगल डेविएट हो जाएगा। तो eventually he is asking about this particular point कि जब मैं फाइनली यहां से निकलूंगा तो x direction में वेलोसिटी तो देखो बेटा सेम ही रहेगी, आप इस बात से सहमत हो? Vx जो है x direction में v is equal to u plus at, तो अगर मैं इसे x direction में बेटा लगाऊं तो आपको ये साफ साफ दिख रहा होगा कि x में एक्सेलरेशन तो है ही नहीं, तो हमारी x direction में जो वेलोसिटी इनिशियल थी vx वही हमारी रहेगी, तो vx is always constant. बिल्कुल प्रोजेक्टाइल मोशन वाला सीन हो रहा है। और हाँ बच्चों, इस टाइम पे अगर मैंने y direction की वेलोसिटी निकाल दी तो मैं इजीली बेटा डिफ्लेक्शन एंगल दे सकता हूं, क्योंकि जो डिफ्लेक्शन एंगल जो होगा वो होगी ये नेट वेलोसिटी। ये जो नेट वेलोसिटी है इसका जो हॉरिजॉन्टल के साथ एंगल है वो मेरे को निकालना है। तो tan theta की जो वैल्यू होगी वो होगी हमारी Vy by vinay sir Vx। सीधी सी बात है, मुझे tan theta Vy by Vx निकालना है बच्चों, तो y direction की मुझे वेलोसिटी निकालनी है, बाकी सारी बेटा हमारी लाइफ चिल है। तो देखो बड़ी सीधी सी बात है, x वाली वेलोसिटी तो मुझे यहां से मिली जाएगी इस इक्वेशन से, ठीक है। तो अगर मैंने वो निकाल दी तो लाइफ हमारी बेटा सॉरी सॉर्टेड है। तो मैं अब आपके सामने वो निकाल के दिखाता हूं आपको, बहुत सिंपल है। देखो यार y direction की जो वेलोसिटी है, देखो ऐसे सोचो Vy जो है वो किसके बराबर है, v is equal to again u plus at, and let us write this equation in y direction. तो y direction में इनिशियल वेलोसिटी जीरो थी, इनिशियल वेलोसिटी हमारी जीरो थी, तो it is basically QE by m into t। अब टाइम कैसे निकालोगे बेटा, टाइम आप निकालोगे यहां से, आपको ये हॉरिजॉन्टल लेंथ भी गिवन है, ये हॉरिजॉन्टल लेंथ भी आपको गिवन है, this length is also given to you as 10 centimetre. तो ये लेंथ की वैल्यू अगर आप देखें, है ना, let us apply this equation of displacement ut plus half at square in x direction। तो अगर मैं इसको बेटा थोड़ा सा अगर ऑब्जर्व करूं कि x में तो एक्सेलरेशन जीरो है, तो मैं अगर यहां से यहां पहुंचा हूं तो x में डिस्प्लेसमेंट तो लेंथ के बराबर ही हुई ना, x में बेसिकली यहां से यहां पहुंचने में x में डिस्प्लेसमेंट तो हमारी l के बराबर ही हुई है। तो अगर मैं Sx को l ले लूं, it is Vx into t, तो मुझे बेसिकली बेटा यहां पे टाइम की वैल्यू मिल जाएगी L by Vx। I hope आप समझ पा रहे हो बच्चों, है ना। तो बेसिकली मैंने क्या किया, देखो मुझे Vx की वैल्यू पता है, काइनेटिक एनर्जी मुझे गिवन है 0.5 electron volt, mass of electron मुझे पता है, मैं यहां से Vx निकाल लूंगा। और जैसे ही बेटा मैं यहां से Vx निकाल लूंगा तो L by Vx करके मुझे वो टाइम मिल जाएगा जिस टाइम पे वो एग्जिट करेगा। ये भी एक अपने आप में क्वेश्चन है कि कितने टाइम में ये एग्जिट करेगा, ये भी पूछा जा सकता था, वो आप निकाल लेते हैं, लेकिन डिफ्लेक्शन एंगल पूछा गया तो टाइम की वैल्यू आपने निकाल ली, टाइम की वैल्यू आपने निकाल ली, आपने यहाँ पे पुट कर दी, और आप देखो बेटा QE by M करके टाइम की वैल्यू पुट करके आपको VY मिल जाएगा, और फाइनली VY पे VX करके तुम्हें एंगल मिल जाएगा, ठीक है। तो एक्चुअली क्वेश्चन तो हमारा सॉल्व हो ही गया। जस्ट फॉर you people थोड़ा और इसे सिंप्लीफाई मैं कर देता हूं, है ना, तो ताकि आप लोगों को कोई टेंशन ना रहे। तो मैं अगर यहाँ पे बेटा VY की वैल्यू निकालूं तो देखो VY किसके बराबर आ रहा है, VY comes out to be QE by M into T, QE by M है ना, इंटू vinay sir T, और T की वैल्यू क्या है, L by VX, है ना, L by VX। तो आप अगर यहाँ पे थोड़ा सा भी बेटा यहाँ पे दिमाग लगाएं, आपको हंसते खेलते यहाँ से VY की वैल्यू मिल जाएगी। तो बाकी फाइनली आपको क्या करना है, आप इसको और अच्छे से कर सकते हो। आपको tan theta की वैल्यू निकालनी है, it is nothing, it is VY by VX। तो देखो जरा VY by VX, मैं आपके लिए देखो सिंप्लीफाई कर देता हूँ, ये काफी आसान हो गया। VY की वैल्यू आ जाएगी बेटा QE into L by M into VX, है ना, ये VY की वैल्यू है, QE L by M into VX, और नीचे एक VX और है तो बाई VX square आ जाएगा। अब आप बेटा जरा नोटिस करो, यहाँ पे आप हाफ से मल्टीप्लाई करो और हाफ से डिवाइड करो। देखो ये half m V x square actually में बन गई आपकी काइनेटिक एनर्जी, ये आपकी बन गई vinay sir kinetic energy. तो आइडियली स्पीकिंग आपके सामने tan theta की वैल्यू आ रही है, आप देखो बेटा half of E into E into L upon kinetic energy. तो मुझे लगता है यार यहां से आपका फाइनल आंसर निकल आएगा, ठीक है जी। तो इलेक्ट्रिक फील्ड पता है, काइनेटिक एनर्जी की पता है, तो आप अपना बेसिकली ये स्टेप एक बचा सकते हो, यहां से Vx की वैल्यू को सॉल्व करना है ना, वो स्टेप आपका बच जाएगा। आप सीधा ये वैल्यू ठोको। और मैं आपको बताऊं बेटा, ये जब आप सॉल्व करोगे ना ऊपर, है ना, ये E into basically electric field into L, ये जो भी आप सॉल्व करोगे, आप सॉल्व करके देखना, ये एक्चुअली 0.5 के बराबर ही आ जाएगी, काइनेटिक एनर्जी के बराबर ही आ जाएगी। तो ये एक्चुअली tan theta 1 आएगा, सॉल्व करना, थीटा की वैल्यू 45 डिग्री आ जाएगी, ठीक है जी। तो ऐसे आप इस पूरे सवाल को कर सकते थे। It is a good problem, और मेंस में क्वेश्चन इजी आते हैं, लेकिन हाँ उस शिफ्ट का it was one of the best question बताऊं। और ऐसे क्वेश्चंस तुम्हारे सामने आते रहें, उसके लिए बदले में आपको क्या करना है, वीडियो को लाइक जरूर करना है। आज हमने पूरा इलेक्ट्रिक फील्ड बेटा इन डिटेल सीखा है, इन डिटेल ए से लेके जेड तक इलेक्ट्रिक फील्ड की जितनी वैरायटी होती है, टॉप लेवल की, बेसिक लेवल की, सारी आपके सामने विद सिमुलेटर मैंने रखी है। वीडियो को लाइक जरूर करें, और ऐसे ही बेटा हम आगे जब बढ़ेंगे तो वन शॉट्स पे भी आएंगे, और जहां जहां हमें लगेगा ठीक है ये हमारा स्टार्टिंग का चैप्टर है, थोड़ा और आपको यहाँ पे हम थ्योरेटिकली और डीपर जा जाके लेक्चर बाय लेक्चर बता रहे हैं। बाकी आगे हम बढ़ेंगे और आगे, क्योंकि फाउंडेशन जब तक स्ट्रांग नहीं होगी तब तक आप एक अच्छा स्टार्ट नहीं कर पाएंगे। तो आगे जाके हम वन शॉट्स के ऊपर भी बढ़ाने वाले हैं, मुझे आपसे बहुत डिमांड आ रही है, तो बिल्कुल उसके ऊपर भी हम आगे आपके साथ मिलेंगे, ठीक है जी। तो done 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 done, like जरूर किया करो, सब्सक्राइब भी कर लो बहुत सारे बच्चे, और यार शेयर भी करो ताकि यार और ज्यादा बच्चों तक ये कंटेंट पहुंचे और उनको भी इस चैनल से का सही फायदा हो जिसके लिए हम यहाँ पे आपके सामने आते हैं। आपके jee प्रिपरेशन में अगर आपका हमारे इन लेक्चर्स की वजह से एक क्वेश्चन भी ठीक हो जाता है तो बेटा हमें यहाँ पे आना, आपके समक्ष प्रेजेंट होना, खड़े होना, वो सब हमें कारगर लगता है। तो हमारी सक्सेस यही है बच्चों, हम हमारे बच्चों के एक क्वेश्चन को भी ठीक करवा पाए, है ना। वैसे एक नहीं होगा, एक क्वेश्चन शायद आपका गलत हो, 24 क्वेश्चन आपके हम ठीक करवाएंगे, but still I strongly suggest एक भी अगर किसी बच्चे का सवाल ठीक होता है हमारी इन वीडियो से, तो हम ये वीडियोस आपके सामने हर साल लाते रहेंगे। Bye bye, God bless you, जय माता दी, मिलते हैं आपको अगली वीडियो के अंदर। Bye everyone.